हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कैसी चल रही है आपकी तैयारी? और पिछले क्लास में हमने 1857 अठारह की क्रांति पढ़ी थी। कई नाम है इसके, विद्रोह नाम है, क्रांति नाम है, कुछ लोग बगावत कहते हैं, कुछ लोग उसको अलग अलग प्रारूप देते हैं, कुछ लोग ने कहा कि मात्र ये सैनिक विद्रोह था, किसने कहा राष्ट्रीय विद्रोह था, किसी ने कहा कि ये नहीं स्वतंत्रता संग्राम था। तो हम लोग उसके कारण पढ़ रहे हैं कि क्या क्या कारण था। हमने जो अपना बनाया था पढ़ने का चार्ट कि इसको कैसे हम लोग छः भाग में बांट के पढ़ेंगे और कैसे कैसे पढ़ेंगे, कि जिनको याद है ठीक है, जिनको नहीं याद है मैं एक बार उनको रिवीजन करा देता हूँ कि कैसे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये नोट्स है, क्लास के बाद आपको ये नोट्स अवेलेबल हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे थे पृष्ठभूमि, हमने पृष्ठभूमि जाना, उसका स्वरूप जाना, जो तीन स्वरूप मैंने, नेचर क्या था उसका। अब हम लोग कारण पे बात कर रहे हैं कि क्या कारण था इसका, क्यों ऐसा नौबत आया कि इतना बड़ा क्रांति हुई, इतना बड़ा विद्रोह हुआ। तो ये आपका स्वरूप था, सैनिक विद्रोह, राष्ट्रीय विद्रोह, स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं कारण पे। कारण, कारण को हमने दो भाग में बांटा था, एक दीर्घकालिक कारण था, लॉन्ग टर्म कॉज, एक था तत्कालिक कारण जो immediate cause. Long term cause का मतलब क्या होता है कि जब भी आप बगावत करते हैं किसी से तो कई दिनों से आपके ऐसा मन में विचार आते रहता है कि नहीं मुझे ये विद्रोह का भावना एक दिन में नहीं बना, मतलब ग्रेजुअली वो layer by layer, layer by layer उसके मन में, इन भारतीयों के मन में स्ट्रांग हुआ, वो दीर्घकालिक कारण है। तत्कालिक कारण मतलब ऐसा क्या हुआ जिससे तुरंत ट्रिगर हुआ और आपने लड़ाई शुरू कर दी, ठीक है। दीर्घकालिक कारण को हमने राजनीतिक और प्रशासनिक, धार्मिक और सामाजिक, आर्थिक और सैनिक कारण, चार भाग में बांटा था। राजनीतिक और प्रशासनिक कारण हमने पिछले क्लास में डिस्कशन किया था। आज हम लोग आर्थिक, धार्मिक, सामाजिक और सैनिक कारण से शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। यहां तक किसी को कोई डाउट, कोई संदेह? साइंस क्लास आपका सोमवार से शुरू हो रहा है और जो साइंस पढ़ाने आ रहे हैं सर, ये दिल्ली के बहुत फेमस टीचर हैं, वो पढ़ाने वाले हैं साइंस आपको, तो उसकी चिंता मत कीजिए। और सर का नाम और पोस्टर हम लोग कल रिवील करेंगे और वो बहुत फेमस पर्सनालिटी है, उनका आप सर्च कीजिएगा। उनका पढ़ाया हुआ साइंस के स्टूडेंट लगभग उनका उनका खुद का कथन है कि कई मतलब दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट सफल हो चुके हैं अलग अलग एग्जाम में, तो साइंस की चिंता बिल्कुल नहीं कीजिए, ठीक है। चलिए, तो हम लोग अब आज स्टार्ट करने वाले हैं आर्थिक कारण। आर्थिक के बाद हम लोग पढ़ेंगे धार्मिक और सामाजिक कारण, फिर सैनिक कारण और फिर इमीडिएट कॉज पढ़ेंगे कि इमीडिएट, चिंता नहीं कीजिए, बहुत जल्दी आपका साइंस कंप्लीट हो जाएगा जो लोग साइंस के लिए परेशान हो रहे हैं।
तो शुरू करते हैं हम लोग आज आर्थिक कारण से, ठीक है। तो आर्थिक कारण में एक तो मैं आपको स्लाइड के माध्यम से भी दिखा देता हूं कि हम लोग के पास स्लाइड है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर स्लाइड के माध्यम से पढ़ाइए, ये कीजिए वो कीजिए, तो स्लाइड में ए टू जेड चीज़ आपको एक्सप्लेन किया गया है। और मैं लिख के ही पढ़ाना चाहता हूँ क्योंकि लिखने से मेरा एक क्या होता है कि अपना वो बनता है, फ्लो बनता है पढ़ाने का, ठीक है। तो सबसे पहले आर्थिक कारण हम लोग आज शुरू करेंगे। मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखने की कोशिश करूंगा, लेकिन ज़्यादा मैं हिंदी में ही लिखूंगा और इंग्लिश में थोड़ा सा कम लिखूंगा, ठीक है। तो आर्थिक कारण, ठीक है, इकोनॉमिकल कॉज। तो इससे मालूम पड़ रहा है कि कुछ पैसों की मार पड़ी होगी मोटा मोटी, जिनको नहीं पढ़ा हुआ है। तो पैसों की मार में थोड़ा सा बैकग्राउंड समझते हैं हम लोग। सबसे पहले सत्रह में आपका बक्सर का युद्ध होता है, ठीक है। और बक्सर के युद्ध के बाद क्या होता है, इनको मिल जाती है दीवानी राइट्स। दीवानी का राइट्स मतलब क्या होता है कि आप यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन संभालिए, आप यहाँ टैक्स वसूलिए। अब जब टैक्स वसूलने का ये डिसीजन कब होता है, ये डिसीजन होता है आपको सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि होती है, ठीक है। इलाहाबाद की संधि में निर्णय होता है कि कि आप लोग अब टैक्स वसूलिए। अब टैक्स वसूलने का काम तो आपको दे दिएगा। अब अब एक छोटा सा मतलब एक सवाल ये समझिए, आपको एक नए देश का, कोई एक नया देश है एक्स वाई जेड देश, वहाँ का आपको मिल जाता है, एज मैं आपकी बात कर रहा हूँ जो वीडियो देख रहे हैं, कि आपको मिल जाता है एकाएक एक आप गए वहाँ पे शॉपिंग करने के लिए उस कंट्री में, एक्स वाई जेड कंट्री में, किसी कंट्री का नाम नहीं लिख रहा हूँ, आप गए वहाँ शॉपिंग करने के लिए, सोचे कि चलो कपड़े और जूते खरीद के लाते हैं, और वहाँ आपको मिल जाता है कि आप वहाँ के सीधे बन जाते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर, और सारा कुछ आपको अपने हिसाब से अब करना है। तब अब टैक्स वसूलने का सबसे पहले तो आप सोचिएगा जितना पैसा हो सके, क्योंकि आप तो आए थे बिजनेस से, कोई आपको अटैचमेंट नहीं है कि यहाँ का आदमी जिए कि मरे, कोई मतलब नहीं रहेगा उससे, मतलब आप एज इंडिविजुअल रहिएगा। लेकिन जब अंग्रेज की बात कर रहे हैं तो वो क्या करने लगे कि वो सोचे कि भाई हमें तो कोई मतलब नहीं इनसे, तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इनको लूटो। क्या करो, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इनसे टैक्स वसूलो। अब टैक्स कैसे वसूलना है वो भी उनको नहीं पता था, तो उन्होंने अलग अलग करके सिस्टम लाना शुरू किया कि टैक्स वैसे वसूलना है, ये करना है, वो करना है। तो हम लोग उस पर चलते हैं, ठीक है। तो जो उस वक्त जो थी कि जो आर्थिक कारण थे, आर्थिक कारण को हम लोग चार भाग में बांटते हैं। एक है पहला कृषि, दूसरा है आपको उद्योग, तीसरा है निवेश की नीति, निवेश की नीति, और चौथा है आपको नौकरी, ठीक।
तो इन चार माध्यमों से उन्होंने हमारा जो आर्थिक कारण था उसको हमने चार भाग में बांट दिया। अब सबसे पहले कृषि से भू राजस्व होता है, भूमि का रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू सिस्टम। अभी एक जब आप सेलेक्ट हो जाइएगा तो एक पद है बिहार प्रशासनिक सेवा का, DCLR, deputy collector for land revenue, भूमि सुधार उपसुमहर्ता, ठीक है। तो ये भूमि सुधार और deputy collector for land revenue मतलब लैंड रिफॉर्म्स, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको टैक्स वसूलने का, जो कलेक्टर होते हैं उनका भी काम होता है टैक्स का, तो ये टैक्स वसूलने का काम इनको सौंपा गया। और इनको तो आता नहीं था क्योंकि इनके यहाँ वो उतना सिस्टम था नहीं, तो इन्होंने क्या किया कि hit and trial method start किया। हिट एंड ट्रायल मेथड में क्या किया इन्होंने कि कुछ अलग-अलग तरीके से अलग-अलग जगह पे इंट्रोड्यूस करना शुरू किया कि यहाँ पे हम लोग इस तरह से टैक्स वसूलेंगे, यहाँ पे हम लोग इस तरीके से टैक्स वसूलेंगे। तो उसी चक्कर में सबसे पहले ये लोग जो चीज़ लेके आए, ये लोग लाए अस्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है। तो हम लोग पहला स्टार्ट करते हैं कृषि के अंदर जो हम लोग आए लैंड रिफॉर्म्स में, अस्थायी बंदोबस्त। एक तो मेरी राइटिंग खराब है हिंदी की, और प्लस ये मेरे पास जो लिखने का है वो भी उतना परफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आया, ठीक है, मैं विदाउट स्लाइड ही पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको दिखा दूंगा, आपको एज ए समरी समझ में आ जाए। तो ये कृषि लगान का सिस्टम था, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि इससे भी कई सवाल आते हैं और जो लोग उसमें जो लोग नहीं कर पाते, ठीक है। तो हम लोग पहले इसको अच्छे से समझते हैं क्या है अस्थायी बंदोबस्त। अब देखिए इनके पास क्या हुआ कि जब इनके पास वन टैक्स वसूलने का सिस्टम आ गया और कैसे टैक्स वसूलना इनको नहीं समझ में आ रहा था, तो इन्होंने सबसे पहले सत्रह सौ बासठ में एक सिस्टम स्टार्ट किया। सत्रह सौ बासठ में एक सिस्टम स्टार्ट किया लॉर्ड क्लाइव ने, इजारेदारी व्यवस्था, इजारेदारी व्यवस्था, ठीक है। इसमें क्या होता था कि कोई भी आदमी मिले उसको टैक्स वसूलने का काम ठेके पे दे दिया जाता था, क्योंकि ये घुसना नहीं चाहते थे, ठीक है। टैक्स के लिए ठेके पे दे दिया गया, कॉन्ट्रैक्ट पे दे दिया गया। कोई आदमी आया मजबूत टाइप का कि लो भैया तुम जाओ टैक्स वसूल के आओ और तुम लाओ इसको, ठीक है। तो ये कहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था? अब ये इन लोगों का इंट्रोड्यूस किया गया था आपको जब ये प्लासी का युद्ध हुआ था, उसके बाद इनको तीन जगह की दीवानी मिली थी। तीन जगह कौन कौन सी दीवानी मिली थी? बर्धमान, मिदनापुर, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है नाम, लेकिन जान लीजिए, और चटगांव, चटगांव। तो उन तीन जगह इन्होंने ये इजारेदारी व्यवस्था शुरू की थी। इजारेदारी व्यवस्था में क्या करना है, कीवर्ड है ठेके पे, कॉन्ट्रैक्ट पे टैक्स वसूलने का काम इन्होंने देना शुरू किया, ठीक है। और उसके बाद जब तीन जिले के बाद जब पूरे बंगाल का इनको मिला तो इन्होंने क्या किया, जब पूरे बंगाल का इनको मिल गया तो इन्होंने क्या किया कि एक नया पोस्ट बनाया है इन्होंने और उसका नाम इन्होंने रखा कि दीवान। क्या नाम रखा इन्होंने? दीवान। दीवान क्या करेगा? टैक्स वसूलेगा। और पहला दीवान किसको नियुक्त किया गया? सिताब राय और रजा खान को, ठीक है। इससे सवाल आता है इसलिए मैं इसको लिखवा दे रहा हूं, सिताब राय और रजा खान को पहला दीवान नियुक्त किया गया, ठीक है। और इसमें क्या था कि बोली लगाई जाती थी और जो सबसे ज़्यादा बोली लगाए उसको टैक्स वसूलने का काम इसमें दे दिया जाता था, ठीक। लेकिन इससे सरकार को रेवेन्यू जो थी वो बहुत ज़्यादा रेवेन्यू नहीं आ रही थी, इसलिए सरकार बेचैन थी। तो वो चाह रहे थे कुछ ऐसा सिस्टम आए जिससे कि ज़्यादा हम लोग को टैक्स वसूलने का मौका मिले, ठीक है। तो अब आते हैं आपको governor general Cornwallis, governor general Cornwallis, ठीक है। और ये इनके साथ एक रेवेन्यू बोर्ड बनाया गया था, इसका मैं आपको डिटेल बताऊंगा जब वो वाला चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो उसके जो अध्यक्ष थे जॉन सोर, ठीक है। तो इन दोनों ने मिलके सत्रह सौ तिरानवे में एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम था परमानेंट सेटलमेंट, हिंदी में बोलते हैं उसको। कोई डाउट सर? कहाँ से कौन अठारह सौ सत्तावन का वार स्टार्ट किया था और क्या रिजल्ट हुआ था? मधु जी पढ़ेंगे उसको, पहले ये तो जान लीजिए कारण क्या है, कहाँ से क्या किया था। क्योंकि देखिए ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये आपको मेंस, पीटी और आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करेगा। हम लोग अगर आप लेट से ज्वाइन किए क्लास तो बात अलग है, हमने शुरू में बता दिया क्लासिफिकेशन और हम लोग यहाँ तक पहुंचे, ठीक है। ठीक, चलिए जो लोग लेट से ज्वाइन किए हैं, गलती आपकी है कि आपने लेट से ज्वाइन किया है। तो सत्रह सौ तिरानवे में क्या किया गया, परमानेंट सेटलमेंट या फिर स्थायी बंदोबस्त स्टार्ट किया गया, ठीक है। किसके किसके द्वारा? कॉर्नवालिस थे और रेवेन्यू बोर्ड के अध्यक्ष थे जॉन सोर। परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है। ये कहां कहां लागू किया ये जरूरी है। ये उन्नीस परसेंट क्षेत्र में लागू किया गया था। कहां कहां लागू किया गया? बंगाल, मतलब बिहार बंगाल के अंदर ही आता था उस वक्त, वाराणसी, बनारस लिख दीजिए, बनारस और उत्तरी कर्नाटक में, ठीक है, नॉर्थ कर्नाटक, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। चलिए आगे चलते हैं। अब क्या था इसमें, जो भी टैक्स वसूला जाएगा उस टैक्स को 11 भाग में बांट दिया जाएगा, ठीक है। और उस 11 भाग में से क्या होगा, 10 भाग चला जाएगा अंग्रेज को और एक भाग जाएगा जमींदार को, ठीक है। क्लियर है। 11 भाग में बांटा जाएगा और 10 भाग जाएगा अंग्रेज को और एक भाग जाएगा जमींदार को। और यहां एक टर्म इंट्रोड्यूस किया गया जमींदार। जमींदार क्या होगा, ये रहे अंग्रेज, ये रहे किसान और बीच में आया जमींदार। ये मिडिल मैन की तरह काम करेगा। क्या करेगा, यहां से पैसा वसूलेगा, यहां पहुंचाएगा, उसका इसको कमीशन एक भाग मिल जाएगा, ठीक। अब हुआ कि जमीन का मालिक कौन होगा, क्योंकि ये तो राजा थे ये लोग, अब बंदर के हाथ में अदरक लग गया था। इन्होंने जमींदार को बनाया जमीन का मालिक कि भैया तुम रहोगे जमीन के मालिक और तुम्हारा काम क्या है कि तुम्हारा काम है तुम जितना ज्यादा टैक्स वसूल सकते हो तुम्हारा टैक्स वसूलना है, सारा हेडेक तुम्हारा है और तुमको जैसे टैक्स वसूलना है वैसे टैक्स वसूल, लेकिन अगर तुमने टैक्स वैसे नहीं वसूला तो हम क्या करेंगे, तुम्हारी जिम्मेदारी को हम नीलाम कर देंगे। नीलाम करने का मतलब क्या हुआ कि हम किसी और को दे देंगे, तुमसे छीन लिया जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये मिडिल मैन की तरह इन्होंने काम किया, मिडिल मैन की तरह इन्होंने काम किया, ठीक है। और इसके लिए क्या किया गया कि इसमें बहुत सारे लोग लेट करते थे, जमींदार कंप्लेन करते थे कि ये दिक्कत हो गई वो दिक्कत हो गई। सत्रह सौ चौरानवे में लाया गया सूर्यास्त का कानून। सूर्यास्त का कानून, सूर्यास्त का कानून मतलब क्या कि जिस दिन आपको देना है, अगर उस दिन आपने सूर्यास्त तक नहीं दिया तो आपकी जमींदारी नीलाम कर दी जाएगी, ठीक है, आपकी जमींदारी नीलाम कर दी जाएगी। अब इससे फायदा क्या हुआ, फायदा हुआ इससे जमींदारों को कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूले, क्योंकि जितना ज़्यादा टैक्स वसूलेंगे वो उसका एक हिस्सा उनको मिल जाएगा, ठीक है, ये उनका हिस्सा फिक्स था। पहला चीज़। हालत किसकी खराब हुई, किसान की। किसान क्या बनने लगे अब, किसान बनने लगे अब मजदूर, लेबर। क्यों? क्योंकि उनको टैक्स नहीं दे पा रहे थे, किसी कारणवश उतना जितना टैक्स मांगा गया उतना टैक्स नहीं दे पाए, उनकी किसान उनका जमीन छीन के किसी और को दे दिया गया, वो बन गए वहां लेबर। अब किसान बनने लगे लेबर, और उसके बाद क्या हुआ कि लोगों के मन में आक्रोश पैदा होने लगा क्योंकि लोग भूखे मरने लगे, ठीक है। ये हो गया आपका पहला। सही बात है अमोद जी, इंग्लिश और फार्मर के बीच में आ, ये लोग सेतु का काम करते थे। बिफोर सनसेट पेड टैक्स, बहुत अच्छी बात है।
ठीक है, डाउट क्वेश्चन का लास्ट में करेंगे। टेस्ट कब होता है सपना जी? टेस्ट हर संडे को 12 से 2 के बीच में होता है। चलिए, तो यहाँ तक क्लियर है। ये आपको कितने, इसमें आपको नाम क्या क्या नाम याद रखना है, जल्दी बताइए क्या क्या नाम रखना है। जॉन सोर, कॉर्नवालिस, दो नाम, ठीक है। कितने परसेंट भारत में लगाया गया था? 19% भारत में लगाया गया था। कहाँ कहाँ लगाया गया था? तो बी से बंगाल, बी से बनारस और उसके बाद नॉर्थ कर्नाटका, ठीक है, डन। तीन, इसमें चार चीजें इंपॉर्टेंट थी याद करने के लिए, वो चारों चीज आपने याद कर लिया है कि नहीं याद किया? किसने किसने याद किया, किसने किसने नहीं याद किया, जल्दी बताइए। सत्रह सौ तिरानवे में लगाया गया था, डेट हो गया, कोई कोई match of the match the following दे दिया जाता है, ठीक है। Permanent settlement Bengal, Banaras, north Karnataka, Cornwallis, John Shore, ठीक है। एक बार हम लोग इसका, ये दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को, ये वाला इमेज दिख रहा है कि नहीं? ये चार्ट मैंने बनाया है, ये आप लोग को दे दिया जाएगा, ठीक है। ठीक, हाँ, यही आपको जितना आप याद करेंगे उतना ज़्यादा आपका फायदा होगा इसमें, और क्लास में ही कोशिश कीजिए समझने का, ठीक है। अब दूसरा चलते हैं। दूसरा है आपको रैयतवारी सिस्टम। रैयत का मतलब किसान होता है। अभी भी हम लोग रैयती जमीन रैयती जमीन करते रहते हैं कि रैयती जमीन, तो रैयत मतलब होता है किसान, डायरेक्ट किसान से। यहाँ क्या किया गया अभी नहीं दिख रहा है, ठीक है, मैं आपको इसको शेयर कर दूंगा, इसकी चिंता नहीं कीजिए, ठीक है। हम लोग अपने स्लाइड पे ही चलते हैं, यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा है आपको रैयतवारी व्यवस्था, ठीक है। रैयतवारी व्यवस्था में कितना है आपको, ये स्टार्ट किया गया था 1820 में। कहाँ कहाँ पे स्टार्ट, किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? थॉमस मुनरो, थॉमस मुनरो, ठीक है। ये क्या थे उस वक्त? ये थे गवर्नर ऑफ मद्रास। गवर्नर क्यों थे, गवर्नर जनरल कौन क्यों नहीं थे? कौन बताएगा जल्दी? कौन है जो आप में से समझ पाया कि ये गवर्नर ऑफ मद्रास थे, गवर्नर जनरल ऑफ मद्रास नहीं थे, ठीक है। इसको कहाँ कहाँ लगाया गया था चैटिंग में बताइए, वो कहाँ कहाँ लगाया गया था इसको? इसको लगाया गया था मद्रास में, बॉम्बे में, कूर्ग में और असम में, ठीक है। कितने क्षेत्र में लगाया गया था? 51% जो भारत था उसमें लगाया गया था, ठीक है। इसमें जो टैक्स की दरें थी शुरू में एक बाई तीन थी, 33% थे, बाद में इसको 1855 में कर दिया गया था 50%, ठीक है। इसमें डायरेक्ट किससे लिया जाता था? जो किसान थे डायरेक्ट उनसे टैक्स वसूला जाता था। थॉमस मुनरो ने इसको इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है।
देखिए क्या हुआ था आपको 1772 में एक कानून आया था, उस कानून के तहत क्या किया गया था कि गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया गया था बंगाल वाले, और बॉम्बे और मद्रास वाले को उसके अंदर ले आया गया था कि एक जगह हो, जैसे सेंट्रलाइज सिस्टम हो, सबसे सबसे अलग अलग डील नहीं करना पड़े, एक सेंट्रलाइज हो, वहां के लोग जो हैं वो एक किसी से कांटेक्ट करें, वो होगा गवर्नर जनरल, वो रहेगा बंगाल में, और ये दोनों गवर्नर उसके नीचे होंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, जिनको समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है हमारा महाल वारिस, महाल वारी व्यवस्था। ये कितने क्षेत्र पर लगाया गया था? पहला वाला 19% पर लगाया गया था, दूसरा वाला 51% पर लगाया गया था, तो ये 30% पर लगाया जाएगा, तभी तो 100% होगा, ठीक है। अब यहाँ क्या करती थी कंपनी, एक गांव को, ठीक है, एक गांव को महाल बोलती थी, ठीक है, और उस महाल के एक मुखिया होता था। तो मुखिया का काम था, मुखिया मालिक नहीं था, गांव के लोग ही मालिक थे, और मुखिया का काम था कि भाई सबसे टैक्स कलेक्ट कीजिए और जाके यहाँ पहुंचाइए, ठीक है। समझ में आया? अब जो पीछे वाले पे चलते हैं एक बार, इस पे मैं आपको एक थोड़ा सा कुछ क्लियर कर देता हूँ। यहाँ वाले पे क्या हुआ था रैयतवारी पे, कि जब किसान अपना ज़मीन का टैक्स नहीं दे पा रहा था तो वो क्या करता था, एक नया वहाँ पे आदमी पैदा हुआ, साहूकार। साहूकार लोग क्या करते थे, पैसे लेते थे इससे लोन पे। साहूकार पैसे वाला आदमी था, ये लोन देता था, ऋण देता था, और जिसके कारण ये लोग अपना कर चुकाते थे, टैक्स देते थे रैयतवारी सिस्टम में सरकार को, क्योंकि इनको अपनी ज़मीन बचानी होती थी। और इतना साहूकार के पैसे तले दब जाते थे। मदर इंडिया में है ना कि साहूकार ने मेरे माँ के कंगन लौटा दे, वही वाला साहूकार। तो यहाँ एक नए आदमी का जन्म होता है साहूकार, ठीक है, क्लियर है। महालवारी सिस्टम में कहा था कि महालवारी सिस्टम में लोग गांव को एक बना दिए, महाल था और उसका एक मुखिया था, उसका काम था टैक्स कलेक्ट करना, और टैक्स कलेक्ट करके इनका काम था देना। इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? हॉल्ट मैकेंजी 1822 में, ठीक है। ये मोस्टली कहाँ लगा हुआ था? ये लगा हुआ था आपको यूपी, उस वक्त संयुक्त प्रदेश बोलते थे इसको, पंजाब और मध्य प्रदेश, मध्य प्रांत, ठीक है। ये तीन आपका रेवेन्यू सिस्टम था, ठीक है। किसको किसको समझ में आया, किसको किसको नहीं समझ में आया, जल्दी बताइए।
कितनों को क्लियर हुआ, कितनों को बाउंस हो गया ये चीज़ें? सर एक प्रॉब्लम जब आप पढ़ाते हैं उसका नोट्स कैसे बनाएं सीक्वेंस में। देखिए सीक्वेंस में नोट्स बनाने के लिए आपको क्या करना होगा कि जो मैं आपको क्लास में बता रहा हूँ एक बार समझिए इसको, ठीक है। समझने के बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में प्रैक्टिस करेंगे, तो उस प्रैक्टिस को आप कीजिए और उसके बाद अपना सोर्स भी कीजिए। जब आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि ये 1857 क्या है, आज मैं कोशिश करूंगा कि समय जितना भी हो आज 1857 मैं कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। अब 1857 करने के बाद आप उठाएंगे घटना चक्र और जो जो हमारे ऐप पे आ, पड़ा हुआ है क्वेश्चंस उसको, और वहां से प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चन ढूंढिए कि 1857 का कोई ऐसा क्वेश्चन ले आओ जो मुझसे नहीं बने, वो आपके पास चैलेंज होना चाहिए आज के बाद से, ठीक है। आपसे ठीक, आपको आज के बाद से क्वेश्चन ढूंढना है कि कोई क्वेश्चन उठा के तो लाओ मेरे पास जिससे कि मुझसे नहीं बने 1857 का। वैसे ही करके हम लोग पूरा आधुनिक भारत में इतना चैलेंज लेके घूमेंगे कि हमसे क्वेश्चन ले आओ जिसमें आधुनिक भारत का क्वेश्चन छूटे। वैसे ही आप हर सब्जेक्ट में चैलेंज लेके पढ़िए कि कोई क्वेश्चन लेके आओ जो मुझसे छूट जाए, ठीक है। आप एक बार मेरा वीडियो देख लीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए, डाउट होगा तो फिर से वीडियो को फॉरवर्ड करके उस सेक्शन पे चले जाइए जहां पे आपको डाउट हो रहा है, ठीक। इसलिए मैं डिटेल में पढ़ा रहा हूं आपको कि आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होता चले, ठीक। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग। ये हो गया आपका तीन, ठीक है। इसके बाद आता है जो हमारा कृषि का वाणिज्यीकरण, कृषि का वाणिज्यीकरण, वा इंग्लिश में बोलते हैं कमर्शियलाइजेशन, वाणिज्य, हो सकता है इसमें मात्रा वात्रा में कहीं कुछ गलती हो उसके लिए, ठीक है। ये क्या था, वहां क्या हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ यूरोप में। यूरोप इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब क्या हुआ कि उद्योग का वहां पे फैलाव हुआ, उद्योग का वहां विस्तार हुआ। लोग क्या हुआ, सबके पास फैक्ट्रीज बन गई। अब सबको चाहिए था रॉ मटेरियल। तो रॉ मटेरियल कहाँ से लाए वो लोग, तो रॉ मटेरियल के लिए उन्होंने जहां जहां उनका कंट्रोल था, जो जो उनके देश गुलाम थे, वहां उन्होंने रॉ मटेरियल शुरू किया। तो रॉ मटेरियल क्या क्या थे, तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले कॉटन, सिल्क, जूट, चाय, नील, अफीम, ये सब उगवाना शुरू किया गेहूं चावल को छोड़ के। क्यों? क्योंकि ये एज ए रॉ मटेरियल जाता था कपास, कॉटन जो था कपास, ये आपको रॉ मटेरियल बन के जाता था ब्रिटेन में, तो वहाँ से ये फैक्ट्री में बढ़िया कपड़ा बन के और फिर ये इंडिया आता था कि चलो हमारा कपड़ा खरीदो तुम, तुम्हारे यहाँ जो कपड़ा बनता है वो बनता है छोटे मशीन से या हैंडमेड होता है, चरखी वाला होता है, हमारे यहाँ मशीन मेड कपड़ा बनेगा। और मशीन मेड कपड़ा का क्या होता है, सबसे अच्छी बात क्या होती है, क्वालिटी अच्छी होती है, चाहे कुछ भी कहिए, अब आपको एक चरखा का कोई बना के दे शर्ट और एक कोई मशीन का बनाया हुआ शर्ट जो आप पहनते हैं आज के डेट में रेमंड्स वेमंड्स का, तो क्वालिटी इसकी अच्छी होती है। दूसरा चीज़ क्या था, अंग्रेजों ने क्या किया कि जो वहाँ से सामान बन के आएगा ब्रिटेन से, उस पर लगेगा टैक्स 2.5 परसेंट, ये मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, से 3.5 परसेंट। और जो इंडिया का बना सामान इंडिया में अगर बेचिएगा तो क्या उस पर कितना टैक्स लगेगा, seventy two, seventy percent to ninety percent, इतना ज़्यादा आपको अंतर था, ठीक है। तो इंडिया से क्या होता था, कच्चा माल निर्यात होता था, कच्चा माल निर्यात। निर्यात का मतलब क्या होता है, ये बाहर जाता था, बाहर जाने को क्या बोलते हैं, एक्सपोर्ट हुआ, और वहां से तैयार माल इंपोर्ट हुआ, आयात हुआ, ठीक है। तो इस तरह इन्होंने क्या किया, कृषि का वाणिज्यीकरण कर दिया, कॉमर्शलाइज, कॉमर्शलाइज कर दिया। क्यों? क्योंकि अब जो किसान है, अब बेचारा क्या करेगा, गेहूं चावल उगाता था, उसको खा लेता था, उसका पेट भर गया, लेकिन कपास तो नहीं ना खाएगा, सिल्क तो नहीं ना खाएगा, चाय तो नहीं ना खाएगा, चाय खा के तो नहीं सोएगा। अब उसकी मजबूरी बन गई और ये फोर्स करते थे। आप हम लोग आगे चलेंगे, जब गांधी जी के बारे में पढ़ेंगे तो तिनकठिया सिस्टम पढ़ेंगे चंपारण में, कि यहाँ नील उगाया जाता था फोर्सफुली, ठीक है। एक ददनी प्रथा ये जान लीजिए, इस पर सवाल आ चुका है एक दो बार, एक बार फिर से आप जान लीजिए। ददनी प्रथा में क्या होता था कि ये लोग गरीब किसान को पहले एडवांस पैसा देते थे और बोलते थे कि जो मैं बोल रहा हूँ वही तुम उगाओगे, ठीक है। अब गरीब किसान है, उसके पास खाने के पैसा नहीं है, एडवांस मिल रहा है, बेचारा उगाता था, और उगाने के बाद उसको बहुत औने पौने दाम में एडवांस देते थे और उसके बाद करते थे। इसको ददनी प्रथा कहते हैं। एडवांस पैसा दे के अपने मन चाहा आप उसके यहाँ फसल उगवाइए, ठीक है। ये हो गया आपका कृषि संबंधित था। तो हमारा हम लोग एक बार चलते हैं, कहाँ था हम लोग का चार्ट, आज कहाँ से स्टार्ट किए थे हम लोग। कृषि हो गया, उद्योग हो गया, निवेश की नीति समझिए। निवेश की नीति क्या थी, ये लोग क्या कर रहे थे कि भारत में निवेश कर रहे थे। निवेश का मतलब इन्वेस्ट कर रहे थे, तो अच्छी बात है, नहीं, ये अपने पर्पस के लिए कर रहे थे। ये रेलवे में इन्वेस्ट कर रहे थे, ये डाक में इन्वेस्ट कर रहे थे, ये इंश्योरेंस में इन्वेस्ट कर रहे थे, और यहाँ का मोटा पैसा उठा के ये लोग कहाँ ले जा रहे थे, ये लोग ब्रिटेन ले जा रहे थे, ठीक है। ये लोग यहाँ इन्वेस्ट कर रहे थे और यहाँ से पैसा, मोटा पैसा कहाँ ले जा रहे थे ये लोग, ये लोग मोटा पैसा लेके जा रहे थे ब्रिटेन। इसको किसने समझाया, इसको समझाया, इससे भी कई बार सवाल आ चुका है। तो सर नोट्स के बारे में डाउट है, लास्ट में कंफर्म कीजिएगा, जरूर मैं लास्ट में कंफर्म कर दूंगा, ठीक है। ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इससे कई बार सवाल आ चुका है। इसको बोलते हैं धन का बाहिर्गमन, ठीक है, धन का बाहिर गमन, इंग्लिश में बोलते हैं ड्रेन ऑफ वेल्थ। ये कॉन्सेप्ट किसने दिया था? ये कॉन्सेप्ट दिया था 1867 में दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई, दादा भी थे भाई भी थे, ठीक है, नौरोजी, नौरोजी, ठीक है। इनको कहा जाता था grand old man of India, grand old man of India, ठीक। कहाँ दिया था, एक बार ये सवाल आ चुका है पहले। तो इन्होंने लंदन में 1867 में, ये लंदन में गए थे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के, लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के सेमिनार में। ये मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ क्योंकि अगर कितना भी टफ सवाल आए तो आप यहाँ से कर सकते हैं। सेमिनार में वहाँ पे इन्होंने भाषण दिया था। भाषण का नाम क्या था? England duties to India. मैं सवाल कुछ लोग लिख रहे हैं, मैं सवाल लास्ट में लूंगा। इंग्लैंड ड्यूटीज टू इंडिया, ठीक है। और इसी पे इनकी एक किताब प्रकाशित हुई थी। किताब, किताब का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, किताब है इनका poverty and un British rule in India, ठीक है। यही भाषण पे poverty and un British rule in India, ठीक है। इसमें इन्होंने बताया था कि कोई भी इकोनॉमी होती है उसमें पैसा सर्कुलेट होता है, ठीक है। एक एग्जांपल मैं इकोनॉमी जब पढ़ाऊंगा या सर पढ़ा रहे हैं तो उसमें होता है कि दो लोग हैं समझ लीजिए, ठीक है। एक लेबर, एक आदमी है, मैन है, एक फैक्ट्री है, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट है, समझिएगा, बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है। यहाँ आदमी गया काम करने, ठीक है, काम किया इसने तो फैक्ट्री में क्या हुआ, दस रुपये ही है टोटल इकोनॉमी में हमारे, दस रुपये की इकोनॉमी है टोटल, जीडीपी इसका दस रुपये। इसने काम किया तो दस रुपये का क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेड बना, ठीक है, दस रुपये का ब्रेड बना। अब फैक्ट्री, अब छोड़ दीजिए सब प्रॉफिट, हम लोग बहुत ये मैक्रो पढ़ रहे हैं इकोनॉमिक्स, माइक्रो नहीं पढ़ रहे हैं। अब फैक्ट्री में दस रुपये का ये बना, इसको द, इसने काम किया तो इसको सैलरी कितना मिला, दस रुपये मिला, ठीक है। इसने क्या किया, दस रुपये में ब्रेड खरीदा और खा लिया, दोनों लोग खुश। अब इसके मन में विचार आया कि चलो दस रुपया मेरा सैलरी मिला है, मैं एक काम करता हूँ कि दस रुपये में से दो रुपया सेविंग कर लेता हूँ अपना, दो रुपया सेविंग। अब ये काम इसने क्या किया कि अगली बार जब ब्रेड खरीदने गया तो मात्र आठ रुपये का ब्रेड खरीदा इसने। अब कंपनी के पास कितने रुपए है, आठ रुपये। अब कंपनी ने बोला कि नहीं भैया हमें लॉस हुआ है, हम तुम्हारी सैलरी को आठ रुपया कर दे रहे हैं। अब इसकी सैलरी कितनी हो गई, आठ रुपया हो गई।
तो सेविंग करने से क्या फ़ायदा हुआ? पैसा अगर इकोनॉमी से आप निकाल लेते हैं, इधर उधर भेज देते हैं, तो इकोनॉमी में लॉस होता है। इसीलिए नहीं बोलता है कि इकोनॉमी खराब हो रही है, ये हो रही है। ये कॉन्सेप्ट जब इकोनॉमिक्स पढ़ाएंगे, सर पढ़ाएंगे, मृत्युंजय सर पढ़ाते हैं तो बताएंगे। ऐसे अगर मुझे मौका मिला तो मैं आपको अच्छे समझाऊंगी। कितने लोगों को समझ में आया कॉन्सेप्ट ये वाला कि जब पैसा आप इकोनॉमिक्स से निकालते हैं तो नुकसान होता है। यही समझाया था दादा भाई नौरोजी ने अपनी जो भाषण था उनका ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के सेमिनार में। रिपीट कर देता हूं मैं, चलिए कुछ लोग बोल रहे हैं रिपीट करने के लिए। आप एक चीज़ समझिए, आप एक आदमी हैं, ठीक है, और आप एक फैक्ट्री में काम करते हैं। आपने आपकी शुरू में सैलरी है दस रुपया और पूरे इकोनॉमिक्स में और कुछ नहीं है, कपड़ा भूल जाइए, रेंट भूल जाइए, सिर्फ दो लोग हैं, ठीक है। आपने फैक्ट्री में काम किया, फैक्ट्री के में आपने जाके पूरे महीने काम किया, पूरे महीने में आपने दस रुपये का ब्रेड बनाया और आपको दस रुपये सैलरी मिला और आपको खाने के लिए जीवन में सिर्फ ब्रेड चाहिए। तो आप क्या कीजिएगा, आपने दस रुपये का ब्रेड ले लिया। एक बार फिर से ड्रॉ करके बताता हूं तो आपको और समझ में आएगा। ये आप हैं मैन, ये है फैक्ट्री, ठीक है। ये जो पूरी इकोनॉमिक्स है इस देश में, वहां सिर्फ एक ही आदमी है और एक ही फैक्ट्री है, ठीक है। अब पूरी जो इकोनॉमी, इकोनॉमी है ये दस रुपए की है। ये आदमी गया पूरे महीने काम किया यहाँ इसने, इसका जो सैलरी मिला दस रुपये मिला, दस रुपये मिला। और इसको दस रुपये का उसके जवाब में क्या किया इसने, इसने दस रुपये यहाँ कंपनी को दिए और दस रुपये का ब्रेड खरीद लिया। दस रुपये का ब्रेड इसने खरीद लिया, ठीक है। नो प्रॉफिट नो लॉस, जो भी आपको प्रॉफिट और भूल जाइए, एकदम फेयर इकोनॉमिक्स से कोई कमा नहीं रहा है। दस रुपये सैलरी थी, दस रुपये का ब्रेड खरीदा, खा लिया, पूरा महीना गुजर गया। फिर अगले महीना कंपनी के पास कितना रुपया आ गया, दस रुपये आ गया। फिर इसने पूरे महीने काम किया, दस रुपये सैलरी मिले, दस रुपये का ब्रेड खरीद के खा लिया। कुछ दिन बाद इसके मन में विचार आता है कि चलो दो रुपया मैं बचा लेता हूँ। दो रुपया इसने क्या किया कि घर में रख लिया कि नहीं मैं इस महीने सिर्फ आठ रुपये का ब्रेड खरीदूंगा। अब कंपनी के पास कितने रुपये आए, फैक्ट्री के पास मात्र आठ रुपये आया, दो रुपये तो बाहर निकल गया। अब फैक्ट्री क्या बोलेगी भैया कि हमारे, हमें लॉस हुआ है, हम तुम्हारी सैलरी को दस रुपये से काट कर आठ रुपया कर दे रहे हैं। अब ये कितने का ब्रेड खरीद पाएगा, आठ रुपये खरीदेगा। अब इकोनॉमिक्स में क्या फायदा हो, जब पैसा आप निकालते हैं किसी भी इकोनॉमी से बाहर भेज देते हैं तो वो इकोनॉमी में लॉस होना शुरू हो जाता है। अगले महीने फिर सोचा कि दो रुपये और बचा लेता हूं, तो मात्र छह रुपये का ब्रेड खरीदा इसने। अब फैक्ट्री के पास छह रुपये है, कंपनी ने बोला कि मुझे हमें और लॉस हो रहा है, हम आपकी सैलरी को आठ की जगह छह रुपया कर रहे हैं। यही कॉन्सेप्ट समझाया था दादा भाई नौरोजी ने, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, धन का बहिर्गमन। ये अंग्रेज यही काम करते थे। अंग्रेज क्या करते थे कि जो पैसा टैक्स में से आया उसमें से मोटा पैसा ये वहां के खर्चा के नाम पे भेज देते थे और इंडियन इकोनॉमी बर्बाद होते जा रही थी। आया दो बार समझा चुका हूं, किसको किसको नहीं आया सर? चलिए संजय प्रसाद जी को आ गया, अच्छी बात है। जिनको नहीं आया मैं एक बार और समझा सकता हूं, क्लास के बाद समझाऊंगा। आप मोटा मोटी जान लीजिए 1867, ठीक है, 81867 याद रखिएगा। क्या था दादा भाई नौरोजी ने कॉन्सेप्ट कौन सा दिया? Drain of wealth. Drain of wealth का हिंदी क्या होता है? धन का बहिर्गमन। इसमें किताब इन्होंने लिखा था poverty and un British rule in India. हजार मतलब इसको दिमाग में बैठा लीजिए, चांसेज है कि क्वेश्चन यहां से आएगा, ठीक। देखिए मैं कोई एक्सपर्ट टीचर नहीं हूं, कुछ लोग मुझे बोलेंगे मैं एक स्टूडेंट हूं, लेकिन मुझे पता चल गया तैयारी करते करते, इतना मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और ये सब करा कि क्वेश्चन कहां कहां से पूछा जाता है, तो मेरा वो कॉन्सेप्ट क्लियर है कि क्वेश्चन कहां कहां से पूछा जाता है। तो जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं कोशिश ये करूंगा कि आपको भी पता चल जाए क्वेश्चन कहां कहां से आता है। इसलिए मैं कोई बहुत तोप टीचर नहीं मानता हूं अपने आप को। मैं इतना जरूर जानता हूं कि मेरा पढ़ाए हुए में से आपका सवाल बन जाएगा, आपका कॉन्सेप्ट बन जाएगा कि आप मेंस का आंसर लिख लीजिए, आपका कॉन्सेप्ट बन जाएगा कि आप पीटी का आंसर लिख लीजिए। बस इतना ही मेरा प्रयास है, ठीक है। आ, अंजलि जी स्टूडियो में मेरी पोस्टिंग बाहर है और मेरे पास स्टूडियो नहीं है और फाइनेंशियली उतना नहीं है कि मैं स्टूडियो लगा सकूं, इसलिए इसी सेटअप पे पढ़ाता हूं, ठीक है। चलिए, अगर नहीं समझ में आए तो बताइएगा इसमें, लेकिन क्या इसमें आपको तो क्लियर है ही देखने में। जरूर जरूर जरूर, ये सब डायग्राम बनाने से एक्स्ट्रा नंबर मिलता है। यही तो है कि जो लाइन है कि टॉपर कुछ अलग काम नहीं करते, वो हर काम को अलग तरीके से करते हैं, नहीं विनर वाला वही टॉपर वाला है। तो यही सब काम करना है, थोड़ा सा आपको डेप्थ दिखाना है अपने नॉलेज का। चलिए तो आगे चलते हैं। अब अगला हमारा टॉपिक है आर्थिक के बाद सामाजिक और धार्मिक। धार्मिक एवं सामाजिक, ठीक है, धार्मिक और सामाजिक ये क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए अभी कुछ हम लोग की मान्यता होती है, मान्यता का मतलब क्या होता है कि हम लोग कुछ चीज़ों को मानते हैं कि मंदिर के बाहर चप्पल खोल के जाना है, ठीक है, गुरुद्वारे में सर पे कपड़ा बांध के जाना है। वैसे ही जो मुस्लिम कम्युनिटी में है वहाँ उनका होता है कि हाथ पैर धो के अंदर जाते हैं वो लोग नॉर्मली उसको। तो हाँ, जॉब वाले टॉपिक में क्या था, जॉब वाला टॉपिक भी समझ लीजिए। जॉब वाले टॉपिक में बेसिकली ये था कि भारतीयों की सैलरी कम कर दी गई थी, पहली चीज़, ठीक। और भारतीय जो थे उनको हमेशा हायर रैंक नहीं दिया जाता था, नीचे का रैंक दिया जाता था। दो उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इससे कारण से भारतीय बड़ा वो थे कि भाई सेम काम वो करे और हम करें और हमारी सैलरी कम हो उसकी सैलरी ज़्यादा हो, पहला चीज़। और उसके, उसको पोस्ट एक लेवल से ज़्यादा प्रमोशन भारतीयों को नहीं दिया जाता था। तो ये दो चीज़ था जॉब के कारण, ठीक है।
तो धार्मिक और सामाजिक पढ़ेंगे। अब देखिए, अब जो मैं पॉइंट बता रहा था उसको समझिएगा। कुछ चीजें हम मानते हैं आज के डेट में सही है, जैसे मंदिर के बाहर चप्पल खोलना हमें लगता है सही है, लेकिन कल के डेट में कोई आए बोले कि इतना गर्म है, टाइल्स है, पैर जल जाएगा, चप्पल पहन के जाओ, हमें क्या आएगा, गुस्सा आएगा। वैसे ही कुछ चीजें उस वक्त थी जो उस वक्त के लोगों को लगता था कि वो सही हैं, उस वक्त के लोगों को रियलाइज होता था कि सही है, और उस वक्त ये काम अच्छा किया गया था अंग्रेजों द्वारा, इस काम में अंग्रेज गलत नहीं थे। अब मैं आपको बताता हूं क्या-क्या काम थे, आपको उससे और क्लियर होगा। सबसे पहले था कन्यावध। कन्यावध उस वक्त लोग करते थे जिसको कि सत्रह सौ पंचानवे में जॉन सोर द्वारा बैन लगा दिया गया, ठीक है। पहला आपको इंपॉर्टेंट था कन्यावध। दूसरा है आपको सती प्रथा। सती प्रथा सबको पता है कि अगर हस्बैंड मर जाए तो साथ में वाइफ को भी लोग जला देते थे, जिंदा जलाने का था। उसका अंत किया गया अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा, बेंटिक द्वारा, ठीक है। दास प्रथा उस वक्त ये लोग सही मानते थे इस चीज को। अठारह सौ तैंतालीस में लॉर्ड एलन बोरो द्वारा, बोरो द्वारा, ये सब नोट्स में लिखा हुआ है। नर बलि, नर बलि दिया जाता था कि उससे देवी देवता खुश होंगे, नर बलि ये था अठारह सौ चौवालीस में लॉर्ड हार्डिंग द्वारा, लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है। विधवा विवाह अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी द्वारा खत्म किया, ये सब खत्म किया गया था इनके द्वारा। इससे कारण से लोगों के मन में बहुत ज्यादा गुस्सा था, ठीक है। अंतरजातीय विवाह, कि आप दूसरे कास्ट में मैरिज कर सकते हैं। उस वक्त क्या था कि लोगों को था कि नहीं भैया ये गलत है, आप मेरे चीजों पे कंट्रोल कर रहे हैं, कैसे आप अलाउ कर सकते हैं विधवा विवाह, कैसे आप सती प्रथा खत्म कर सकते हैं। लेकिन आज के लिए समय में हमें सही था, उनका जो ये डिसीजन था ये सही डिसीजन था। तो ये जो सामाजिक ये चीजों पे रोक लगाया गया, इसके कारण से लोगों के मन में बहुत ज्यादा विरोध था, ठीक है। तो इन चीजों पे जब रोक लगाया गया तो लोगों के मन में आक्रोश आया कि ये हमारे सामाजिक चीजों में इंटरफेयर कर रहे हैं, ठीक। इसके बाद अगला है धार्मिक।
धार्मिक हस्तक्षेप में सबसे पहले क्या हुआ कि 1806 में सेना में तिलक लगाने पर रोक लगा दिया गया कि आप तिलक लगा के सेना में काम नहीं कर लेंगे, तिलक लगाने पे, ठीक है। उसके बाद लोगों को दाढ़ी नहीं रखना होगा, ठीक है, दाढ़ी रखने पे बैन लगा दिया गया। माला पे बैन लगा दिया गया कि माला नहीं रख सकते हैं, पगड़ी नहीं पहन सकते हैं, ठीक है, पगड़ी पे बैन हो गया। हैट पहनना कंपलसरी कर दिया गया, हैट कंपलसरी, और उस हैट पे लेदर लगा रहता था जिससे जो लोग थे उनका धर्म भ्रष्ट होता था। इसीलिए 1806 में याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेना का पहला विद्रोह हुआ था, सेना का पहला विद्रोह, ठीक है। कहाँ हुआ था ये? वेल्लोर में। अक्सर सवाल आता है कि इसको कहते हैं कि सेना का पहला विद्रोह कहाँ हुआ था, तो ये अठारह सौ सत्तावन मत कर दीजिएगा, 1806 में हुआ था वेल्लोर का विद्रोह। क्यों हुआ था? इन चीज़ों पे रोक लगाया गया था, ठीक है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट कानून था कि धार्मिक अयोग्यता का कानून, धर्म परिवर्तन करने पर संपत्ति से आपको निकाल दिया जाता था। किसी भी कारण से अगर आप धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, करने पर आपको पारिवारिक सदस्य सदस्यता से, संपत्ति से आपको निकाल दिया गया था कि अब आपको संपत्ति में कोई हिस्सा आपका नहीं रहेगा, संपत्ति से आपको बेदखल कर दिया गया। इस कानून को ख़त्म किया गया क्योंकि ये लोग चाहते थे लोग ईसाई धर्म में आए, तो इसी को कानून को ख़त्म करने को लेक्स लोकी कानून भी कहा जाता है, ठीक है। लेक्स लोकी कानून क्या है कि अगर कोई आप धर्म परिवर्तन करते हैं तो आपको संपत्ति से बेदखल नहीं किया जाएगा, फोर्सफुली आपको संपत्ति का हिस्सा दिलाया जाएगा, ठीक है। कोई कंफ्यूजन किसी को, कोई डाउट? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या था कि जेल में लोग अपना बर्तन ले आते थे, उस बर्तन को ले जाने पर रोक लगा दिया गया कि जेल में आप अपना बर्तन नहीं ले आ सकते हैं, जेल के बर्तन में खाएं। उससे लोगों को बड़ा यह था कि मुझे हिंदू के, हिंदू को लगा कि मुस्लिम के बर्तन में खाना पड़ेगा, मुस्लिम को लगा कि हिंदू के बर्तन में खाना पड़ेगा, इसलिए लोगों में बड़ा आक्रोश आ गया। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 1831 में चार्टर एक्ट में ये इंट्रोड्यूस किया गया कि ईसाई धर्म को, ईसाई धर्म को बढ़ावा देने के लिए अलग से फंड निकाला गया 1831 में, ठीक है। 1831 में आपको ईसाई मिशनरी को अनुमति दी गई, ठीक है, क्रिश्चियन मिशनरी को अनुमति दी गई, ठीक है, कि आप आइए और अपना प्रचार प्रसार कीजिए, ठीक। और धर्म परिवर्तन करने वालों को अलग से बेनिफिट्स दिए जा रहे थे, ठीक।
चलिए तब हम लोग आगे चलते हैं। लास्ट कारण बचता है इसका सैनिक कारण। सैनिक कारण भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि सैनिक में विद्रोह आएगा तभी तो बात आगे बढ़ेगी, तभी तो आग लगेगा। ये तत्कालिक कारण नहीं है, ये दीर्घकालिक कारण है सैनिक वाला भी, ठीक है। सैनिक कारण अठारह सौ चौवन में एक नया अधिनियम लाया गया, डाक खाना अधिनियम, ठीक है। डाक खाना अधिनियम क्या कहता था कि पहले सैनिक को घर चिट्ठी लिखना फ्री था, अब उनका फ्री नहीं रहा, अब उसको पेड कर दिया गया। सैनिक को जब अपने घर पे चिट्ठी लिखेंगे तो उनको पैसा देना पड़ेगा। कब हुआ? अठारह सौ चौवन में। देखिए सैनिक को बहुत मन में गुस्सा आ रहा था और अंग्रेजों के लिए फ्री था, तो इनके मन में बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया कि नहीं भैया ये गलत हो रहा है हमारे साथ, ठीक है। उसके बाद विदेश जाने पे इनका था कि हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाता है, नदी पार करने पे, समुंदर पार करने पे, अगर ओशन पार करते हैं, ओशन पार करते हैं तो धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। इनको फोर्सफुली ले जाते थे कर, करने पे, ओशन पार करने पर धर्म भ्रष्ट हो जाता था, तो धर्म भ्रष्ट हो जाता था, इनको फोर्सफुली कराया जाता था, उसके कारण से जो मना करता था उनको फांसी की सजा दी जाती थी। उसका एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि 1824 में बर्मा जाने के लिए मना किया गया था, 24 लोग को फांसी दे दी गई, ठीक है। 1824 में बर्मा जाने से कुछ लोगों ने मना किया था, उनको फांसी दे दी गई थी कि लोगों के मन में डर है, और इससे लोगों के मन में बहुत गुस्सा आने लगा। सबसे ज़्यादा सैनिक कहाँ के थे? अवध के थे। और जब अवध को कुशासन के नाम पे कंट्रोल कर लिया गया तो वहाँ के जो लोग थे उनके मन में भी एक आक्रोश आया कि हमारे ही जो घर है, आप घर पे अत्याचार कर रहे हैं, हमारे लोग को दुखी कर रहे हैं। तो दो कारण ये थे, ठीक है। और उसके बाद से हमारा तत्कालिक कारण आ जाएगा। तत्कालिक ऐसा क्या हुआ कि ये चीज़ ट्रिगर कर गया, ठीक है। तो तत्कालिक कारण, तत्कालिक कारण में क्या है, सबसे पहले वहां पे एक बंदूक यूज होता था, ब्राउन बेस राइफल, ठीक है। ब्राउन बेस राइफल की जगह उन्होंने एक नया राइफल इंट्रोड्यूस किया, एनफील्ड राइफल। एनफील्ड राइफल, इस राइफल का जो गोली थी, कारतूस था, उस कारतूस में एक अफवाह उड़ा कि उस कारतूस में क्या है, गाय और सुअर की चर्बी है, गाय और सुअर की चर्बी है। और इस कारतूस को अपने दांत से ऐसे करके तोड़ना होता था और उसके बाद बंदूक में फिल करना होता था। तो इससे हुआ कि हिंदू और मुस्लिम दोनों का धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, मुस्लिम का दोनों का धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, ठीक है।
ठीक, तो सबसे पहले कहाँ ये शुरू हुआ? सबसे पहले जो आया था ये बंदूक, ये तीन जगह पे आया था। दमदम बंगाल में, दमदम बंगाल, ठीक है, सियालकोट और अंबाला, ठीक है, ये तीन जगह आया था बंदूक। और दमदम में सबसे पहले लोगों ने विद्रोह किया। कब विद्रोह किया था? जनवरी 1857। इस विद्रोह को दबा दिया गया दमदम वाले को, लेकिन ये बात चारों तरफ फैल गई कि ऐसा है, ठीक है। दूसरा इन्होंने बहरामपुर, ये नोट कर लीजिए, सब लिखना हो तो आप मेंस का आंसर लिखना हो तो सबसे पहले दमदम में हुआ था, दूसरा बहरामपुर में हुआ था, यहाँ कब हुआ था? फेब 1857 में, ठीक है। यहाँ भी इस चीज़ को दबा दिया गया। लेकिन बंगाल में ही बैरकपुर है, बैरकपुर में चौंतीसवीं Bengal native infantry BNI, Bengal native infantry में जब ये बात फैली कि यहाँ पे ये वाले बंदूक यूज हो रहा है, आपको एनफील्ड बंदूक यूज हो रहा है और उसमें गाय और सुअर की चर्बी है, तो लोगों ने मना कर दिया। इसको लीड किया यहाँ पे मंगल पांडे ने। बहुत सारे लोग सपोर्ट में नहीं थे, लेकिन मंगल पांडे ने साफ मना कर दिया कि मैं यूज नहीं करूँगा। जब इसको फोर्सफुली जब कुछ लोगों ने अपोज किया तो इन्होंने क्या किया कि दो लोग आए थे इसको अपोज करने के लिए, सार्जेंट ह्यूसन, ठीक है, सार्जेंट ह्यूसन और लेफ्टिनेंट बाग। इन्होंने क्या किया, मंगल पांडे ने गोली चला दी इन दोनों पे, ठीक है। और जब गोली चलाने के बाद इन्होंने ऑर्डर दिया कि सब लोग को पकड़ो इसको, मंगल पांडे को, कोई आगे नहीं आया पकड़ने के लिए। ईश्वरी प्रसाद सबसे आगे थे। ईश्वरी प्रसाद को उन्होंने मौखिक बोला कि भैया तुम पकड़ो नहीं तो तुम पे कार्रवाई होगी। ईश्वरी प्रसाद ने साफ मना कर दिया, कोई आगे नहीं आया, ना कोई सपोर्ट में आया। लेकिन एक थे शेख पलटू, सेना के एक थे, वो आए, उन्होंने पकड़ लिया पलटू, शेख पलटू, उन, उन्होंने पकड़ लिया और उनकी मदद से मंगल पांडे को जब पकड़ा गया और जब बाकी सेना आ रही थी अंग्रेज़ों की उनको अरेस्ट करने, तो उन्होंने बंदूक अपने यहाँ लगाया कि अपने आप को मार लें, लेकिन उनको नहीं मारने दिया गया, ठीक है। ये कब की घटना है? ये 29 मार्च की घटना है।
ट्वेंटी नाइन्थ मार्च कहाँ से शुरू हुआ? जनवरी 1857 में दमदम, फरवरी 1857 में बहरामपुर, उसके बाद बैरकपुर में अट्ठा उनतीस मार्च अठारह सत्तावन को, ये डेट इंपॉर्टेंट है उनतीस मार्च, ठीक है। और उसके बाद से क्या हुआ कि जब इनको पकड़ा गया उसके बाद इन्होंने अपना कोर्ट, फास्ट ट्रैक कोर्ट चलाया और 8 अप्रैल को ही इनको फांसी दे दी गई। कितना फास्ट एक्शन है देखिए, 29 मार्च से 8 अप्रैल के बीच में मंगल पांडे को फांसी दे दी गई और इनका कोर्ट मार्शल किया गया। उसके बाद और भी लोग जो पकड़े गए थे उन सबको भी अरेस्ट कर लिया गया और उनमें से सभी लोगों पे कार्रवाई हुई, कई लोग जेल गए, कई लोगों को फांसी दी गई, जैसे कि ईश्वरी प्रसाद थे उनको भी फांसी दे दी गई, ठीक है। बैरकपुर बंगाल में है, अभी मेरठ में आएंगे हम लोग, ठीक है। क्या इसमें डाउट है किसी को? बैरकपुर बंगाल में है, इसका जिस इन्फेंट्री में थे उसका भी नाम पूछा गया है, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, ठीक है। इसमें मंगल पांडे एक सिपाही थे, सिपाही ने सबसे ज़्यादा अपोज किया कि नहीं मैं कुछ भी हो जाए नहीं करूंगा। दो लोग वहाँ पे उनके हेड थे, सर्जेंट ह्यूजन और लेफ्टिनेंट बाग, दोनों ने बोला कि तुमको करना पड़ेगा, इन्होंने नहीं किया, इन्होंने फायर कर दिया उल्टा सर्जेंट ह्यूजन पे। उसके बाद इनको अरेस्ट करने के लिए बोला गया, कोई भी आदमी आगे नहीं आया, ईश्वरी प्रसाद को स्पेशली ऑर्डर दिया गया लेकिन नहीं आए। और उसके बाद शेख पलटू की मदद से इनको पकड़ा गया, सबसे पहले शेख पलटू ने इनको पकड़ा और बाकी जब अंग्रेजी सेना के पकड़े और इनको फास्ट ट्रैक कोर्ट चला के फांसी की सज़ा दी दी गई। इनके बाद ईश्वरी प्रसाद को भी फांसी की सज़ा सुना दी गई। और बात यहाँ पे ये होगी। अब देखिए क्या होता है, ये हम लोग मार्च में पहुंच चुके हैं। मार्च के बाद हम लोग चलते हैं अगला डेस्टिनेशन हम लोग का मेरठ। मेरठ में क्या होता है, 9 मई को ये बात पहुंचती है। उस वक्त व्हाट्सअप नहीं था इसलिए समय लगता था। 9 मई अठारह सत्तावन को ये बात पहुंचती है तो लोगों मना कर देते हैं कि नहीं भैया हम लोग नहीं यूज करेंगे। तो 85 सैनिक को 10 वर्ष की सज़ा सुनाई जाती है और उनको जेल में डाल दिया जाता है। अब जो इनके बाकी जो सैनिक थे इनको बड़ा बुरा लगता है कि भैया ये हमारे सपोर्ट में थे ये लोग और इस 85 को पकड़ के डाल दिया गया, तो इनको गुस्सा बहुत आता है। और उसके बाद क्या करते हैं, 10 मई का दिन अगर पूछा जाए कि अठारह सत्तावन का जो क्रांति थी कब शुरू हुई थी, तो प्रारंभ डेट है जो इसका वो है 10 मई। 10 मई की सुबह क्या करते हैं ये लोग, जेल तोड़ते हैं, सबको बाहर निकालते हैं, सारे जो अंग्रेज हैं उसको वहीं का बंदूक लूटते हैं और वो सबको मार देते हैं। अब इनको समझ में नहीं आता तो क्या करते हैं ये लोग, सबसे पहले पहुंचते हैं दिल्ली, ठीक है।
ग्यारह मई को दिल्ली पहुंच जाते हैं और ग्यारह मई को दिल्ली जाके ये लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले कांटेक्ट करते हैं इनसे, आ, जो वहाँ के बहादुर शाह जफ़र थे, कि भैया आपको हम लोग लीडर बनाते हैं। बहादुर शाह जफ़र बोलते हैं कि अब इस उम्र में हमको कहाँ लीडर बनाओगे, उम्र हो चुकी है और हमें छोड़ दो। ये कहते हैं कि नहीं आप, क्योंकि ये पेंशन पे थे उस समय, आराम से पेंशन पे पेंशन भोग रहे थे बहादुर शाह जफ़र, अस्सी वर्ष इनकी उम्र थी। तो अब ये मना कर देते हैं कि नहीं भैया हमें जैसा है वैसे ही छोड़ दो। सब बोलते हैं कि नहीं हमें एक नेशनल लीडर चाहिए। विजन था मेरठ के लोगों को, हमें एक नेशनल लीडर चाहिए, आप नेशनल लीडर बन जाइए और बख्त खां जो हैं, जो सेनापति हैं, वो आपको लीड करेंगे। तो वो तैयार हो गए, चलो मेरा नाम यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इन्होंने दिल्ली पे कब्जा कर लिया, क्योंकि ये पूरे मोटिवेटेड लोग थे और बख्त खां के लीडरशिप में और बहादुर शाह जफ़र के नाम पे इन्होंने पूरा, इसको लिख दूं मैं, चलिए, बहादुर शाह जफ़र, बहादुर शाह जफ़र लीड के उसमें लीडरशिप में इन्होंने इनको लीडर बनाया, लीडर घोषित किया। और बख्त खां जो थे, जनरल बख्त खां, वो असली लीडर बने। इन्होंने दिल्ली पे कंट्रोल कर लिया, ठीक है, दिल्ली को जीत लिया, को जीत लिया, ठीक। अब कैनिंग बड़ा परेशान हो गया। उस वक्त यहाँ का गवर्नर जनरल कौन था? गवर्नर जनरल थे कैनिंग। ये बेचारा परेशान हो गया। इसने सबसे पहले क्या किया कि जितने भी आसपास में जहाँ इनका कंट्रोल था, जैसे कि पंजाब, कश्मीर, जिंद से सारी रिजर्व सेना दिल्ली मंगाई, ठीक है। दो लोग को सेनापति यहाँ पे बनाया गया इमरजेंसी में, निकोलसन और हडसन, ठीक है, सेनापति बने कि भैया तुम लोग जाओ और जीत के आओ। जब इतनी सेना आ गई तो बेचारे जो हमारे मेरठ के सैनिक थे और बख्त खां थे, इनको कमज़ोर पड़ने लगे और धीरे धीरे हारने लगे। बहादुर शाह जफर जा क्या हुआ, हुमायूं के मकबरे में छुप गए। बहादुर शाह जफर जफर हुमायूं के मकबरे में जाके, हुमायूं के मकबरे में जाके छुप गए। अब अंग्रेज खोज रहे थे इनको कि कहाँ मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे। तो अक्सर क्या होता है, अपने ही धोखा देते हैं, दूसरों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इनके एक रिश्तेदार थे, उनका नाम था मिर्ज़ा इल्लाही। मिर्ज़ा इल्लाही ये क्या कहते हैं, ये जाके बता देते हैं कैनिंग को कि भैया ये यहाँ छुपा हुआ है। कैनिंग सेना भेजता है और इनको अरेस्ट कर लिया जाता है, इनकी वाइफ को अरेस्ट कर लिया जाता है। इनके दो बेटे थे बेचारे के, मिर्ज़ा ख्वाजा, मिर्जा ख्वाजा और मिर्जा मुगल, दोनों को इनके सामने गोली मार दी जाती है बगावत के करने के लिए, ठीक है, गोली मार दी जाती है, ठीक है, गोली मार दिया गया। और इनको और इनकी वाइफ को, हजरत महल को, ठीक है, इनको और इनकी वाइफ जीनत महल, सॉरी, इनको और इनकी बेगम, बेगम जीनत महल को, जीनत महल को रंगून भेज दिया जाता है कि अब आप पूरी ज़िंदगी वहीं बिताइए। ये पूरी कोशिश करते रहते हैं कि वापस लौटें, और अठारह सौ बासठ में इनकी वहीं पे मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो ये दिल्ली पे कंट्रोल हो गया आपका, ठीक। कोई दिक्कत? यहाँ आपको जो नाम याद करना है वो नाम में आपको याद करना है, डेट याद करना है कि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से विद्रोह स्टार्ट होता है। बैकग्राउंड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरठ से विद्रोह स्टार्ट करने के बाद ये लोग दिल्ली पहुंचते हैं। दिल्ली में बहादुर शाह जफर को अपना नेता बनाते हैं कि भैया आप हमारा हेड बनिए। ये पेंशन पर रहते हैं, ये तैयार नहीं होते हैं, तो इनके जगह पे इनका जो से, जो सेनापति होता है बख्त खां, वो लीड करता है, ठीक है। उसके बाद ये लोग पहले इनिशियली जीत लेते हैं। कैनिंग क्या करता है, आसपास से सेना बुला लेता है, निकोलसन और हडसन, निकोलसन और हडसन, निकोलसन ने निकाल दिया इनको बाहर, निकोलसन और हडसन, हडसन ने हटा दिया इनको, ठीक है। तो इन दोनों को सेनापति बनाता है, पूरी सेना के साथ अटैक करता है, ये लोग हार जाते हैं, ये जाके हुमायूं के मकबरे में छुप जाते हैं। फिर जब पता चलता है इनका एक मिर्जा इलाही गद्दारी करता है तो इनको खोजा जाता है, इनको रंगून भेज दिया जाता है। बेचारे रंगून में अठारह सौ बासठ में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके दो बेटे मिर्जा ख्वाजा और मिर्जा मुगल को इनके सामने गोली मार दी जाती है, ठीक है। नो प्रॉब्लम सर, समझ में आ गया है, ठीक है। जितना भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे इससे, वो मैंने आपको समझा भी दिया है क्लास के दौरान। तो और जो जो फैक्ट है मैं एक बार फिर से आपको रिवीजन करा दूंगा क्लास के बाद, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं लखनऊ की तरफ। लखनऊ, ठीक है, अवध का क्षेत्र है ये। यहाँ पे यहाँ क्या होता है सबसे पहले समझिए यहाँ क्यों नौबत आई। सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध, ये थोड़ा सा बैकग्राउंड आप समझते चलिएगा अगर आता है, ठीक है। सत्रह सौ पैंसठ इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि ट्रीटी, इलाहाबाद ट्रीटी इंग्लिश में भी कुछ लोगों के लिए लिख देता हूँ, ठीक है। अठारह सौ एक में यहाँ पे सहायक संधि वेलेजली ने साइन कराया था। अठारह सौ एक में सहायक संधि, सब्सिडरी अलायंस, ये बैकग्राउंड बता रहा हूँ कि क्यों यहाँ पे विद्रोह हुआ। और अठारह सौ छप्पन में यहाँ पे कुशासन का, कुशासन का आरोप लगा के इसका विलय कर लिया गया, इसको कमिश्नरी बना दिया गया, ठीक है।
पहला कमिश्नर कौन था जो लोग पिछले क्लास में बताया था, आप लोग नाम बताएंगे, ठीक है। अब जो अंतिम नवाब थे वाजिद अली, उनको कलकत्ता भेज दिया गया। इनकी क्या स्ट्रेटजी रहती थी, जो नवाब है उसको वहाँ से हटा दो कि लोगों का अटैचमेंट खत्म हो जाए उससे, वहाँ रहेगा तो वो क्या होगा, धीरे धीरे लोगों को मोटिवेट करेगा, चाहे खुद उसमें कभी आ जाएगी। तो जो लास्ट इनका नवाब थे वाजिद अली, एक बेचारे कमज़ोर भी थे, इनको कलकत्ता ट्रांसफ़र कर दिया गया, ठीक है। ये बेचारे चले गए कलकत्ता, लेकिन इनकी जो बीवी वाइफ थी, बेगम थी, असली सही वर्ड है बेगम, तो इनकी जो बेगम थी, बेगम का नाम है इनका हजरत महल, हजरत महल, वो चाहती थी कि नहीं हम आपको अपना नाम नहीं देंगे, जो मेरा बेटा है बिरजिस कादिर, बिरजिस कादिर ये नवाब बने, ठीक है। ये चाहती थी कि मेरा बेटा नवाब बने, लेकिन कुशासन का आरोप लगा के इसको अपने में विलय कर लिया गया था, विलय कर लिया गया था। तो इसके लिए ये प्रोटेस्ट कर रही थी कि नहीं मुझे चाहिए, और लोगों का भी अटैचमेंट था कि ये इनका बेटा बने। कुशासन क्या होता है, ये तो बड़ा कुशान क्या होता है, कुशासन का मतलब होता है बैड एडमिनिस्ट्रेशन, कि आप चला नहीं पा रहे हैं, आपके बस का नहीं है, तो आप हटिए यहाँ से, ठीक है, ठीक है। चलिए, मैंने एक सवाल पूछा था, किसी ने जवाब नहीं दिया कि इसको कमिश्नरी बना दिया गया था और पहले कमिश्नर कौन थे यहाँ, तो पहले कमिश्नर थे हेनरी लॉरेंस। मैंने पिछली क्लास में बताया था, कुछ लोग भूल गए हैं, ठीक है। तो यहाँ कब होता है, यहाँ सैनिक बहुत असंतुष्ट थे, क्यों? क्योंकि एक तो विलय कर लिया गया, मिला लिया गया अपने में, और दूसरा है कि यहाँ का जो हकदार था हजरत महल और उनका बेटा बिरजिस कादिर, उसको रिकॉग्नाइज नहीं करके अपने मिला लिया गया। और जब वो अपने मिला लेते थे तो फिर तो एरिया को, जो भी क्षेत्र को मिलाया उन्होंने, उसको बर्बाद करके रख देते थे। कोई, कोई कंपनी का मेन काम था सिर्फ पैसे कमाना, तो ये लोग भी गुस्से में थे ही। तो यहाँ पे प्रारंभ होता है 4 जून को अठारह सौ सत्तावन को ये लोग हजरत महल के लीडरशिप में ये लोग बिगुल बजा देते हैं कि नहीं भैया हम लोग यहाँ नहीं रहने देंगे, और सबसे पहले जाते हैं जहाँ पे इनका कैंप था, उस कैंप पे अटैक करते हैं और हेनरी लॉरेंस को गोली मार देते हैं, ठीक है। हेनरी लॉरेंस को गोली मार देते हैं और वहाँ पे जितने भी अंग्रेज़ थे वो बेचारे जाके एक जगह छुप जाते हैं, क्योंकि ये पूरा लखनऊ पे इनका कब्जा हो जाता है सेना का, ठीक है। अब कैनिंग जब वहाँ से फ्री होता है तो यहाँ पे भेजता है किसको, हैवलॉक और आउट्रम, दो सेनापति भेजता है अपनी सेना लेके। सेनापति पहले आते हैं हैवलॉक और आउट्रम, आउट्रम, ठीक है। ये दो लोग आते हैं सेना लेके, लेकिन इनकी जीत नहीं होती है, ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या करता है कि दिल्ली से कैनिंग क्या करता है कि नहीं भैया अगर यहाँ जीतना ज़रूरी है, अवध क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, तो तीन सेना भेजता है अपनी, ठीक है। पहली भेजता है कैम्पबेल, कैम्पबेल कानपुर से सेना लेके आता है अपनी, ठीक है। फिर हडसन दिल्ली से सेना लेके आता है, और नील ये भी दिल्ली से सेना लेके आता है, ठीक है। ये तीन लोग जब सेना लेके आते हैं तो इनकी बिल्कुल नहीं टिकते हैं ये लोग और हार जाते हैं। हारने के बाद क्या होता है कि हज़रत महल जो होती हैं, हज़रत महल ये नेपाल चली जाती हैं, महल और बिरजिस कादिर दोनों नेपाल जाके अपनी जान बचाते हैं, ठीक है, भाग के नेपाल जाके छुप जाते हैं, ठीक। तो ये शुरुआत थी। याद करने वाला क्या क्या पॉइंट हमारे लिए यहाँ पे याद करने का है ना, ये 1856 कुशासन का आरोप, बैड एडमिनिस्ट्रेशन, बेटा बिरजिस कादिर, बेगम हजरत महल, कमिश्नर हेनरी लॉरेंस को मार दिया गया, ठीक है। और कैम्बेल और हडसन ने मिलके, कैनिंग जो यहाँ का गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल उसने भेजा यहाँ पे, ठीक। चलिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बिहार वाला चैप्टर आएगा तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग कानपुर की तरफ। ये चार इंपॉर्टेंट है, उसके बाद जो सेमी इंपॉर्टेंट है वो सब भी मैं आपको नोट करवा दूंगा। कानपुर, ठीक, लखनऊ के बगल में ही कानपुर है। यहाँ क्यों विद्रोह हुआ? तो जो अंतिम पेशवा थे, अंतिम पेशवा, उनको मराठा क्षेत्र से हटा के यहाँ पे भेज दिया गया था कि भैया आप जाइए और वहाँ जाके बिठूर में, कानपुर के पास एक जगह है बिठूर, बिठूर, वहाँ उनको सेटल कर दिया गया। कौन थे ये? बाजीराव द्वितीय, बाजीराव सेकंड, ठीक है, इनको यहाँ पे कर दिया गया। और इनको पेंशन दिया जाता था आठ लाख रुपए, एट लैक्स पर ईयर। ये तो ठीक था, लेकिन इनका जो बेटा था वो इनका एडॉप्टेड सन था, दत्तक पुत्र कहते थे उसको, दत्तक पुत्र, एडॉप्टेड सन। इनके जीवन में तो सब कुछ सही चल रहा था। अठारह सौ इक्यावन में इनकी मृत्यु हो जाती है, 1851 में बाजीराव की मृत्यु, ठीक है। अब इनका जो बेटा होता है उसका नाम होता है धोंधू पंत, धोंधू पंत, ये ऋषभ पंत वाले धोंधू पंत हैं, और इनका निक नेम होता है नाना साहब, ठीक। इनको रिकॉग्नाइज करने से मना कर देते हैं लोग कि हम नहीं रिकॉग्नाइज करेंगे। तो ये क्या करते हैं कि लीड करते हैं आगे से कि नहीं भैया अगर तुम हमें नहीं मानोगे तो हम बात नहीं आपको छोड़ेंगे ऐसे नहीं, क्योंकि हमें अगला पेशवा मानिए और कम से कम पेंशन दीजिए, नहीं तो हम कहाँ से काम करेंगे, जाकर फैक्ट्री में थोड़ी काम करेंगे। तो वहाँ एक इनका सपोर्टर होता है जो कि इनका सेनापति भी होता है, तांत्या टोपे, तांत्या टोपे, ठीक है। और एक होते हैं, इनका भी ओरिजिनल नाम पूछ लीजिए एक बार, जाना जाता है, ये तांत्या टोपे इनका निक नेम था, इनका असली नाम है रामचंद्र पांडुरंगा, पांडुरंगा, ठीक है। तो धोंदू पंत और तांत्या टोपे मिलकर इनका करते हैं। वहाँ जो इनका सेनापति होता है वो होता है सेनापति व्हीलर, ठीक। नाना साहब और तांत्या टोपे सबसे पहले क्या करते हैं कि वहाँ पे कंट्रोल पूरा कर लेते हैं अपना, कि कानपुर पे सेना कंट्रोल कर लेते हैं। व्हीलर जाके छुप जाता है और व्हीलर आत्मसमर्पण कर देता है कि भैया मेरे पास हाथ खड़े कर देते हैं, ये लोग अपना झंडा फहरा देते हैं वहाँ के किले में जाके। अब क्या करता है, कैम्बेल जो है दिल्ली से कैम्बेल सेना लेके आता है और कैंप बेल को जब खबर मिलती है, कैम्बेल सेना लेके आता है दिल्ली से और यहाँ पे आके अटैक करता है और यहाँ पे आके ये फिर से जीत जाता है और यहाँ कंट्रोल कर लेता है, ठीक है। तांत्या टोपे, नाना साहब नेपाल चले जाते हैं और तांत्या टोपे भाग जाते हैं, झांसी की रानी के पास चले जाते हैं। थोड़ा सा फैक्चुअल फैक्चुअल है इसीलिए थोड़ा सा बोरिंग हो रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कि नींद आ रहा है लोगों को, कि अगली क्लास में कंटिन्यू करें। तांत्या टोपे चला जाता है झांसी की रानी के पास, क्यों जाता है वो मैं इसके बाद वाले टॉपिक में बताऊंगा, और फैक्चुअल है तो इसलिए थोड़ा सा बोर मत होइएगा। कानपुर में अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय होते हैं, इनको पेंशन मिलता है आठ लाख रुपए पर साल। इनका दत्तक पुत्र होता है, एडॉप्टेड सन होता है धोंदू पंत, जिसका नाम नाना साहब होता है। इनकी मृत्यु अठारह सौ इक्यावन में हो जाती है। उसके बाद ये लोग बोलते हैं कि भैया तुम्हें पेंशन नहीं देंगे, तुम जाओ फैक्ट्री में काम करके कमाओ, नहीं तो तुम्हारा जीवन यहाँ पर नहीं चलेगा। ये गुस्सा हो जाते हैं, कोई कुछ लोग यहाँ के लीडर मानने लगते हैं इनको, कानपुर के आसपास के लोग। तो इनका एक सपोर्टर होता है जो सेनापति होता है इनका, तांत्या टोपे, दोनों मिलकर एक सेना बना के अटैक कर देते हैं और कंट्रोल कर लेते हैं। व्हीलर जो होता है यहाँ का सेनापति होता है, उसको कंट्रोल कर लेते हैं, लेकिन कैम्बेल दिल्ली से सेना लेके आता है और यहाँ पे जीत जाता है, भाग के बाजीराव द्वितीय नेपाल भाग जाते हैं, एक वही रास्ता होता है, और नहीं सॉरी नाना साहब नेपाल चले जाते हैं और तांत्या टोपे झांसी चले जाते हैं और वहाँ पर झांसी की रानी के साथ वो उनकी मदद करने लगते हैं। समझ में कम ही आ रहा है अब। Still I am enjoying your class sir. Next class में कंटिन्यू कीजिए। बताइए, जल्दी बताइए नेक्स्ट क्लास में। देखिए इसके बाद हम लोग को दो चीज़ और पढ़ना है, झांसी पढ़ना है और कुंवर सिंह पढ़ना है। कुंवर सिंह से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आना ही आना है, तो अगर आप लोग रेडी हैं कुंवर सिंह के लिए तब कुंवर सिंह स्टार्ट करेंगे, नहीं तो कुंवर सिंह हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अजीब है सब, एक आवर में प्रॉब्लम होने लगती है, ऐसे बनेंगे पीसीएस अफसर। नहीं चलिए, बहुत जोश ला दिया आपने अश्विनी जी, यही जोश की ज़रूरत है। मैं भी थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ। तो हम लोग पानी वानी पी लीजिए, हम लोग कंटिन्यू कर लेते हैं, क्योंकि फ़ायदा ये होगा खत्म हो जाएगा तो अगली क्लास में क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और अभी नहीं खत्म होगा तो फिर अगली क्लास में हम लोग क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, हम लोग अगली क्लास कंप्लीट करने में लगे रहेंगे। और कल क्लास नहीं लूँगा मैं। कितने कौन कौन बताएगा कल क्लास क्यों नहीं होगी? कौन बताएगा कल क्लास क्यों नहीं होगी? चलिए उससे नींद टूटेगी जो लोग बोर हो रहे थे। कल क्या है इंपॉर्टेंट? नहीं, ये आईक्यू का क्वेश्चन है, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है। कल कुछ इंपॉर्टेंट है। सही बात है, एजाज जी का सही जवाब है। नहीं, एजाज जी ने सही जवाब दिया है। नहीं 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 नहीं, सबका गलत है। क्लोजिंग नहीं है मधु जी, उनतीस जून तो है ही। बहुत कम ही लोग जो हैं जो बता पा रहे हैं कि कल क्लास क्यों नहीं लूँगा मैं। रिवीजन होगा। चलिए, राष्ट्रीय खेल दिवस है, सही चांदनी जी का है, सही जवाब है। अर्चना जी सही जवाब, आदित्य जी सही जवाब है। ये क्रिकेट मेरा फेवरेट है और जितने दिन तक पढ़ाई किया, तैयारी की, क्रिकेट छोड़ के रखा था, अब मैं क्रिकेट नहीं छोड़ता हूँ। तो मैं तो मैं तो मैच देख सकता हूँ। अच्छा एजाज जी मैच जीत जाए, यही यही लग रहा था दो हज़ार हम लोग को पिछले साल वर्ल्ड कप में भी यही लग रहा था कि मैच जीत जाएंगे, लेकिन कुछ नहीं, जब तक जीतेंगे नहीं तब तक पता नहीं है। इसलिए कल फाइनल है वर्ल्ड कप का, तो कल मैच देखूंगा मैं, इसलिए क्लास कल क्लास नहीं ले रहे हैं। संडे को हम लोग फिर से मिलेंगे। चलिए तो हम लोग जल्दी जल्दी झांसी की रानी और आराम से जगदीशपुर ख़त्म करेंगे, ठीक है, बिहार का जगदीशपुर, ठीक है। चलिए अब झांसी की रानी हम लोग शुरुआत शुरू करते हैं।
ठीक है, ये कहाँ पे थी पहले? ये मराठा क्षेत्र में है, झांसी जो जगह है मराठा क्षेत्र में है। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन तब भी जान लीजिए, जन्म इनका हुआ था 1828 में वाराणसी में। ठीक है, 1828 में इनका जन्म हुआ था वाराणसी में। इनके जो पिताजी थे, इनके जो पिता थे वो बाजीराव द्वितीय, बाजीराव द्वितीय के सेवक थे। ठीक है, और जो धोंदू पंत थे नाना साहब, नाना साहब इनको अपना मुंह बोली बहन बोलते थे। नाना साहब मुंह बोली बहन, बहन बोलते थे। ठीक है, और इनके जो बेस्ट फ्रेंड थे वो थे तांत्या टोपे, बेस्ट फ्रेंड। अब किसी का बेस्ट फ्रेंड तांत्या टोपे हो जाए, और तांत्या टोपे के बारे में आप जितना पढ़ेंगे उतना कम है, इतना हिम्मती आदमी था, तो झांसी की रानी ऑटोमेटिकली पावरफुल तो होगी। और ये इतनी पावरफुल थी कि जनरल हीरोज जो वहाँ पे आ, सेनापति था, उसने अपनी बायोग्राफी में लिखा है कि इतनी हिम्मती महिला उसने अपने जीवन में नहीं देखा था। ठीक है, तो ये इनका बैकग्राउंड था। ठीक है, इनका विवाह, तो ये बनारस से झांसी कैसे पहुंची? क्योंकि इनका विवाह हुआ था झांसी के राजा गंगाधर राव। गंगाधर वही है जो से, जो शक्तिमान है, गंगाधर राव से हुआ था। कब हुआ था? 1842 में। ठीक है, तो इनकी झांसी के राजा गंगाधर राव से इनका 1842 में विवाह हुआ था, इसलिए वहाँ चली गई थी। ठीक है, 1853 में बेचारे गंगाधर जी की मृत्यु हो जाती है, गंगाधर राव की मृत्यु। अब मृत्यु के बाद इनका बाल बच्चा था नहीं, तो इन्होंने एक बच्चे को अडॉप्ट किया था। ठीक है, दत्तक पुत्र था इनका कौन? दामोदर राव। कब की बात है ये? अठारह में। अब अठारह में जब इनकी मृत्यु हो गई तो ये बोले कि अगला राजा ये बनेगा। तब तक आ गए थे, कौन आ गए थे? लॉर्ड डलहौजी आ गए थे। इन्होंने बोला कि doctrine of lapse, Dalhousie, doctrine of lapse क्या है जल्दी बताइए, मुझे लग रहा है बहुत सारे लोग सो रहे हैं, तो हम लोग अब टू वे करेंगे।
1835 में जन्म हुआ था। हो सकता है 1835 में नहीं, लेकिन जो मैंने पढ़ा है 1828 पढ़ा है, इसलिए मैं चेक कर लूँगा। जल्दी मैं किसी को डिनाई नहीं करता हूँ कि कोई भी इंफॉर्मेशन गलत नहीं हो सकता है, ठीक है। हड़प की नीति कि अगर आपकी अपनी संतान नहीं है तो आपका जो क्षेत्र है वो एरिया मेरा, ठीक है, नो चाइल्ड एरिया मेरा, बहुत अच्छा बात है। आपका अपना संतान नहीं है तब आप अगला राजा बनेगा कौन, कंपनी, ठीक। तो यही बात हुआ इनके साथ, लॉर्ड डलहौजी ने आके इन पे कर लिया। ये बोली थी कि मैं कुछ भी हो जाए मैं दूंगी नहीं, क्योंकि ये मेरे हस्बैंड का ये विरासत से चलता आ रहा है और आप लोग कोई नया नियम ले आइएगा तो उससे थोड़ी कुछ होता है कि मैं आपको दे दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे प्रारंभ होता है 5 जून अठारह को विद्रोह का, ठीक है। और सबसे अच्छी बात है कि इनकी सेनापति सेनापति कोई नहीं था, ये खुद आगे से आर्मी के कपड़े पहन के लीड करती थी। एक और इंपॉर्टेंट जानना चीज जरूरी है, इनके बचपन का नाम था मणिकर्णिका। अभी एक फिल्म आई थी, इनके बचपन में क्या नाम था इनका, मणिकर्णिका। कौन सी हीरोइन की फिल्म थी वो, मणिकर्णिका, ठीक है। मणिकर्णिका एक फिल्म आई थी, किसने किसने देखा है? मैंने नहीं देख, मैं नहीं देखा था। तो मणिकर्णिका थे इनके बचपन का नाम। और कंगना रनौत, वाह, एजाज जी बहुत अपडेटेड है हर चीज़ में। हाँ, इनको प्यार से मनु बुलाते थे, ठीक है। चलिए, तो ये हुआ। प्रारंभ में कौन था इनके साथ, इनकी एक हमशक्ल थी, ये यूपी पीसीएस का फेवरेट क्वेश्चन है, झलकारी बाई। झलकारी बाई ये इनकी हमशक्ल थी, ये इनके साथ हमेशा रहती थी, ठीक है। इसने और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने लीड किया इस चीज़ को। कोई सेनापति नहीं था इनका, ये सबसे आगे खुद सैनिक के कपड़े पहन के तलवार लेके चलती थी ये, जिसके कारण से पूरे के पूरे जो इनके सेना थी इनमें जोश आ जाता था। और इन्होंने क्या किया कि जो वहाँ के जनरल ह्यूज हीरोज थे पहले उन पे कंट्रोल कर लिया इन्होंने। तब तक तांत्या टोपे भी आ गए इधर से और दोनों ने मिलकर ग्वालियर पे जनरल ह्यूरोज, ठीक है। ये मैंने कैसे याद किया था पता है, ह्यूरोज मतलब रोज, रोज का मतलब हुआ झांसी की रानी एक क्या कहते हैं गुलाब थी वो, एक इतना मतलब अच्छी पर्सनालिटी थी, इसलिए जनरल ह्यूरोज इनके अगेंस्ट में थे, ठीक है। तो ये याद करने का तरीका आप भी इसको नहीं भूलिएगा। तब तक तांत्या टोपे वहां से भाग के, कहाँ से भाग के आए थे, कानपुर से भाग के यहाँ पे आ गए थे और इनकी मदद में आ गए थे तांत्या टोपे। दोनों ने मिलकर ग्वालियर जीत लिया था, ग्वालियर जीता, ठीक है। तब तक क्या हुआ, तब तक और सेना आ गई थी वहाँ पे, और और सेना जब आ गई तो क्योंकि इनका कम्युनिकेशन अच्छा था, इनके पास था टेलीग्राम, ये वाला टेलीग्राम नहीं, आपके वाला टेलीग्राम नहीं था, तुरंत एक दूसरे को सूचना दे देते थे। डाक सेवा था इनके पास, टेलीग्राम था, रेलवे था, और तुरंत रेलवे से सेना भेज देते थे, क्योंकि ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड थे। ये सेना इनकी, एक उनका गवर्नर जनरल था और वो गवर्नर जनरल सबको कंट्रोल करता था। यहाँ हमारी तरह नहीं कि सबकी अलग-अलग सेना है, किसी से किसी को मतलब नहीं है। तो जैसे यहाँ एक्स्ट्रा सेना भेजी गई, ये इन्होंने ग्वालियर जीता था, फिर ये लोग बैकफुट पे आ गए और 17 जून को रानी लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हुई, वीरगति को प्राप्त हुई। ठीक है, इनकी तारीफ जनरल ह्यूरोज ने अपनी आत्मकथा में किया है कि इतनी ताकतवर, इतनी स्ट्रांग महिला उसने अपने जीवन में नहीं देखा है। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है, कौन सा टॉपिक आ रहा है? जगदीशपुर बिहार के बाबू कुंवर सिंह, क्योंकि यहाँ से सवाल आना ही आना है, इसलिए अगर आपको, आप लोग को नींद नहीं आ रही होगी तभी मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा, नहीं तो मैं टॉपिक नहीं पढ़ाऊंगा आज। ठीक है, मैं कमेंट पढ़ लेता हूँ, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो पांच लोग लिखिए पढ़ना चाहते हैं तभी आज करेंगे, क्योंकि इसको आपको आंख खोल के दिमाग खोल के करना है इस टॉपिक को, क्योंकि यहाँ से सवाल आता ही आता है अगर बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो। ठीक है, इसको हम लोग दस भाग में करेंगे। चलिए शुरू कीजिए, पढ़ाइए शुभम जी, राकेश जी, बहुत अच्छी बात है, शुरू करते हैं। इसको हम लोग दस भाग में पढ़ेंगे, आप भी जब इसका आंसर लिखेंगे दस भाग में लिखेंगे। ठीक है, पहला भाग, सबसे पहले बिहार में विद्रोह जो होता है वो देवघर से स्टार्ट होता है। ठीक है, देवघर, ठीक है, देवघर में एक रोहिणी गांव होता है, रोहिणी गांव, ठीक, में 12 जून अठारह सौ सत्तावन को कुछ सैनिक विद्रोह कर देते हैं। ठीक है, सैनिक विद्रोह करते हैं और इसको तुरंत दबा दिया जाता है, इस विद्रोह को, विद्रोह तुरंत, तुरंत इसका दमन कर दिया जाता है। ठीक है, शुरुआत कहाँ से होती है? देवघर में, बिहार की शुरुआत कर रहे हैं हम लोग, ये बिहार, अभी हम लोग यूपी में थे, अब बिहार आते हैं। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट याद रखिएगा, देवघर में रोहिणी गांव बारह जून अठारह सौ सत्तावन सैनिक विद्रोह हुआ, दमन कर दिया गया। ठीक है, उसके बाद पटना आते हैं हम लोग। ठीक है, ये सीरियल ऑर्डर में ही है। पटना, पटना में तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन पीर अली, ठीक है, ने स्टार्ट किया इस विद्रोह को। ठीक है, विद्रोह को स्टार्ट किया। यहाँ होते हैं कमिश्नर होते हैं पटना के, William Taylor, William Taylor, ठीक है, इसको दवा दमन कर दिया जाता है और पीर अली को फांसी दे दी जाती है, ठीक है। एकदम पॉइंट बाई पॉइंट दिमाग में रहना चाहिए आपका नक्शा। मैं अपना मेंस का आंसर दिखाऊंगा, मैंने यही सब पॉइंट करके लिखा है। ये सवाल मेरे समय पे भी आया था, अठारह सत्तावन वाला, कुंवर सिंह का रोल और बिहार का क्या आया था। पहला देवघर, दूसरा रोहिणी, ठीक है, बारह जून अठारह सत्तावन, तीन जुलाई अठारह सत्तावन, पीर अली बुक, बुक सेलर थे, विद्रोह किया इन्होंने, कमिश्नर व्हीलर टेलर ने दमन कर दिया, पीर अली को फांसी दे दी जाती, ठीक है। तीसरा दानापुर, ठीक है, दानापुर में सैनिक छावनी होती है, सैनिक छावनी में विद्रोह हो जाता है, ठीक है, छावनी में विद्रोह, ठीक। और इसका नेतृत्व कर रहे होते हैं कौन? हरि किशन सिंह। अब जब छावनी में विद्रोह हो जाएगा तो इनके पास बंदूक और इसकी कमी नहीं थी, सारे सैनिक मिल जाते हैं, सारे सैनिक मिलकर सारे अंग्रेज, जितने अंग्रेज सबको मार देते हैं, जितने बंदूक होता है वो ले लेते हैं। अब ये सोचते हैं करना क्या है, तो ये चले आते हैं एक लीडर की तलाश में। हरकिशन सिंह बोलते हैं कि मैं एक लीडर को जानता हूं जो कि हमें लीड कर सकता है, उसके पास वो स्किल है। तो ये लोग क्या करते हैं, सोन नदी पार करते हैं, सोन नदी पार करते हैं और पहुंचते हैं जगदीशपुर, ठीक है। जगदीशपुर पहुंच के किससे कांटेक्ट करते हैं? बाबू कुंवर सिंह। कुंवर सिंह, बाबू कुंवर सिंह के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर आगे पढ़ेंगे। इनका जन्म जो होता है वो तेईस अप्रैल सत्रह सौ सतहत्तर में होता है, ठीक है। अठारह सौ छब्बीस में ये जमींदार बनते हैं, ठीक है। ये बहुत फेमस होते हैं अपने क्षेत्र में, क्यों? क्योंकि किसी किसान को अगर कोई लगान नहीं दे पा रहा है तो ये अपने पास से उसको पैसे देते हैं कि तुम जाओ मेरा पैसा ले जाओ और तुम लगान दो। ये बहुत पैसे वाले होते हैं और ये पूरे अपने गांव को और आसपास के ज़मीन किसानों को मसीहा बन के रहते हैं, ठीक है, ठीक। तो इसीलिए लोग इनके पास जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन में इनका एज कितना है? अस्सी साल इनका एज है। और सबसे अच्छा बात क्या है, इनका कम्युनिकेशन सिस्टम, ये सबसे संपर्क बना के रखे हैं। किससे किससे रखे हैं? रानी लक्ष्मीबाई से रखे हुए हैं। रानी लक्ष्मीबाई से हमेशा ये हाय हेलो करते रहते हैं कि क्या, क्या आपका वहाँ का हालत है, ठीक है। और मई जून में आम भेज देते हैं कि यहाँ का आम बहुत फेमस है। हजरत महल, हजरत महल से भी इनका हमेशा का कांटेक्ट है। मतलब मैं बता रहा हूँ कि ये कम्युनिकेशन सिस्टम इनका हमेशा अच्छा था। तांत्या टोपे सबसे इनका कांटेक्ट है, सबसे कम्युनिकेशन बना के रखे हुए हैं कि कभी कोई दिक्कत हो तो याद कीजिएगा, मैं आपके हमेशा सेवा में खड़ा हूँ, ठीक है। समझ में आया? बाबू कुंवर सिंह, ठीक है, हरिकिशन सिंह, बाबू कुंवर सिंह, वीर कुंवर सिंह, हाँ वीर कुंवर सिंह का आया था, ठीक है। तो जब सब लोग इनके पास आ गए, हरिकिशन सिंह आ गए इनके पास, तो इन्होंने कहा कि चलो हम लोग को सबसे पहले आरा का किला जीतना है, ठीक। ये 80 वर्ष के युवा थे, 80 वर्ष की उम्र में जागा जोश पुराना था, सब कहते हैं बाबू कुंवर सिंह बड़ा वीर मर्दाना था। सही बात है इनकी। जब आप 80 सिंह में 80 उम के उम्र के वो भी थे, बहादुर बहादुर शाह जफर, जो उन्होंने कहा था कि अरे छोड़ दो हमको, कहाँ ये सब चीज़ में इन्वॉल्व करोगे, और ये थे जिन्होंने कहा था कि नहीं हम लोग आगे करेंगे, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले बोला कि आरा का किला हमें जीतना है, उसके लिए इन्होंने प्लानिंग किया। प्लानिंग में इन्होंने तीन टीम बनाई, एक खुद रहे, एक अपने भाई, इनके भाई अमर सिंह, भाई अमर सिंह, ठीक है, और हरिकिशन सिंह, और इनके सहयोगी अली करीम। ये सब नाम याद रखिएगा, ये सब नाम आपको लिखना भी है मेंस में, ठीक है। ये तीनों लोग के साथ मिलकर इन्होंने गुरिल्ला टेक्निक का इस्तेमाल किया और ये बहुत बड़े मोटिवेटर भी थे। इन्होंने हर वर्ग को मोटिवेट किया कि आप लोग इस युद्ध में आइए, तभी हम हम अच्छे से जीत सकते हैं, नहीं तो ये अंग्रेज हमें जीने नहीं देंगे, ठीक है। हर वर्ग को शामिल किया इन्होंने, हर वर्ग को को इस युद्ध में शामिल किया। और उसके बाद इन्होंने क्या किया, आरा के किला पर अटैक किया। यहाँ पे थे कौन थे सेनापति आरा में? कैप्टन डेनवर। कैप्टन डेनवर की इन्होंने हत्या की और आरा के किला पे इन्होंने कंट्रोल कर लिया, ठीक है। और वहां आरा में जाके इन्होंने पहला स्वतंत्र सरकार स्थापित किया। आरा का पहला स्वतंत्र सरकार स्थापित किया, ठीक है, स्वतंत्र सरकार स्थापित किया उन्होंने। अब जब लॉर्ड कैनिंग को इसकी सूचना मिलती है, गवर्नर जनरल है तो वो तो खाली बैठेगा नहीं, ठीक है। तो उसने अपना सबसे मास्टरमाइंड आदमी को भेजा, विंसेंट आयर। और भेजा कैसे वो भी जान लीजिए। विंसेंट आयर बहुत बड़ी सेना लेके कलकत्ता से इलाहाबाद जा रहा था, कलकत्ता से इलाहाबाद जा रहा था। ये लिखना है, ये ये सब आपको लिखना है, मैं अपना मेंस का आंसर दिखाऊंगा, मैंने सब लिखा है। कलकत्ता से इलाहाबाद जा रहा है, उसे सूचना दी गई कि नहीं भैया तुम आरा की तरफ डाइवर्ट हो जाओ, वहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी है तुम्हारी। तो ये लोग आरा पे आ गए, आरा पे आके इन्होंने अटैक कर दिया विंसेंट आयर ने, ठीक है।
जब विंसेंट आयर ने अटैक कर दिया, इतनी बड़ी सेना देख के कुंवर सिंह वहाँ से निकल गए। कुंवर सिंह निकल के कहाँ गए? कुंवर सिंह वहाँ से निकल के चले गए कानपुर, तांत्या टोपे के पास, और जाके वहाँ उनकी मदद की कि चलो तुम लोग, हम लोग मिलके अंग्रेज़ों को हराते हैं। और कई जगह पे अंग्रेज़ों को हराया इन्होंने अपनी नीतियों के कारण, ठीक है, अंग्रेज़ को हराया नीति के कारण, क्योंकि इनकी जो युद्ध नीति थी कि युद्ध को कैसे लड़ा जाता है। देखिए कोई भी युद्ध दिमाग से लड़ा जाता है, ना कि सेना से लड़ा जाता है। जैसे आप ही BPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको दिमाग में वो चीज़ फिट कर लेना है कि मैं इसको जीत सकता हूँ। आप देखिएगा जैसे कुंवर सिंह की मृत्यु होती है, उनके भाई सेना वही रहती है, वो लोग आगे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तब तक इन्हें सूचना मिलती है हजरत महल कमज़ोर पड़ रही है लखनऊ में, तो वहाँ से ये क्या करते हैं, जीतने के बाद चले जाते हैं लखनऊ, ठीक है, हजरत महल के पास, क्योंकि ये सबके संपर्क में थे व्हाट्सएप से, मजाक कर रहा हूँ, व्हाट्सएप से नहीं थे, लेकिन ये उनको जब सूचना मिलती है कि हजरत महल को ज़रूरत है तो चले जाते हैं। हजरत महल इनको बोलती है कि मैं आपको आजमगढ़ की जिम्मेदारी दे रही हूँ, आजमगढ़ की जिम्मेदारी दे रही हूँ, आप वहाँ जाके कम से कम हमें स्ट्रॉन्ग कीजिए। तो ये आजमगढ़ में चले जाते हैं, बहुत छोटी सी सेना लेके जाते हैं, और आजमगढ़ के इसका नाम रखिएगा उतरौलिया मैदान पे अंग्रेज सेनापति, अंग्रेज सेनापति कर्नल मिलमैन को हरा देते हैं, को हरा देते हैं, ठीक है। तब तक इनको लगता है कि चलो यहाँ हो गया, अब हमारे जगदीशपुर में हमारी ज़रूरत है, तो ये जगदीशपुर आते हैं, ठीक है। ये हम लोगों ने नंबर देना थोड़ा छोड़ दिया है, तो हम लोग कहाँ तक पहुँचे थे, तीन नंबर तक पहुँचे थे। पहला नंबर है देवघर, दूसरा है पटना, तीसरा है दानापुर, ठीक है। दानापुर के बाद चौथा है कानपुर, चौथा है कानपुर, कानपुर जाते हैं। पांचवा है लखनऊ, लखनऊ जाते हैं। छठा है इनका वही लखनऊ और आजमगढ़ दोनों वहीं पे है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद फिर जब इनको लगता है कि नहीं अब जगदीशपुर लौटने का समय आ गया है, तो ये जगदीशपुर लौटने के लिए वहाँ से निकलते हैं कि चलिए अब जगदीशपुर चलते हैं। तो ये इनका छठा रहेगा जगदीशपुर। लेकिन विंसेंट आयर क्या करता है कि अपना एक प्रमुख लीडर जो उनका सेना का होता है डगलस, डगलस वो इनके पीछे लगा देता है कि जाओ खोजो जब तक वो जिंदा रहेगा, क्योंकि उसने बहुत बुरी तरीके से यहाँ पे हमें हराया था, तो उसको ढूंढ के लाओ। जब तक ये डगलस ट्रैक करते करते पहुंचता है, उस दिन ये जगदीशपुर ही लौट रहे होते हैं और गंगा के किनारे इनका उससे युद्ध होता है। क्या किसी को कुछ डाउट है क्या? बैग में युद्ध होता है, जीत कुंवर सिंह की होती है, सात बार हराया अंग्रेजों को। चलिए, मैं जो थोड़ा बहुत डाउट है मुझे क्लियर नहीं हो पा रहा कि आप क्या पूछ रहे हैं। तो गंगा किनारे डगलस से इनका युद्ध होता है, गंगा किनारे डगलस से युद्ध, ठीक है। और इस युद्ध में ये विजयी होते हैं, लेकिन विजयी होते हैं लेकिन इनके बाएं दाएं हाथ में गोली लग जाती है, राइट हैंड में गोली लग जाती है। और जब जहर फैल रहा होता है तो अपने लेफ्ट हैंड से अपने राइट हैंड को काटते हैं और गंगा जी में समर्पित कर देते हैं, ठीक है, ठीक। बैग में युद्ध होता है। आ, नहीं क्लियर हो रहा है कि आप क्या लिखना चाह रहे हैं। ठीक है, तो उसके बाद जब यहाँ पहुँचते हैं तो यहाँ पे विंसेंट ग्रांड, विंसेंट आयर जो होता है वो ली ग्रांड के करके अपना फिर जब जगदीशपुर पहुँचते हैं ये, तो तो यहाँ पे विंसेंट आयर एक बहुत बड़ी सेना ली ग्रांड के नेतृत्व में इनके लिए तैयार रखता है, ली ग्रांड के नेतृत्व में तैयार रखता है, जिससे कि इनका युद्ध होना शुरू हो जाता है। ये उस सेना पर भी भारी पड़ते हैं, लेकिन इनका जहर शरीर में फैल रहा होता है। और ये 22 अप्रैल, ये 22 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को ये युद्ध होता है और 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को ये अपना को अपना प्राण त्याग देते हैं। इनके मृत्यु के बाद इनके भाई अमर सिंह लीड करते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन तक नहीं लीड कर पाते हैं और धीरे धीरे करके जगदीशपुर पे भी कंट्रोल हो जाता है अंग्रेज़ों का। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग का दो चीज़ बचता है इस टॉपिक में, बहुत लेट हो गया है तो आज क्लास यहीं रोक रहे हैं। एक बचता है कि असफलता का कारण क्या था और इसका परिणाम क्या निकला, तो हम लोग ये अब संडे को करेंगे। अभी तक मैं कोई डाउट किसी को, थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूं मैं आपका। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार में देवघर में रोहिणी गांव में 12 जून को शुरू होता है। पटना में 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन पीर अली को शुरू होता है। कमिश्नर विलियम टेलर होते हैं यहाँ पे, दमन कर दिया जाता है, पीर अली को फांसी दे दी जाती है। फिर दानापुर में सैनिक छावनी में विद्रोह होता है, नेतृत्व हरिकिशन सिंह कर रहे होते हैं। हरिकिशन सिंह क्या करते हैं कि सारे वहाँ पे अंग्रेजों को मार देते हैं, सारा बंदूक ले लेते हैं, सारी सेना को लेके सोन नदी पार करके जगदीशपुर आते हैं। बाबू वीर कुंवर सिंह से कॉन्टैक्ट करते हैं कि आप हमें लीड कीजिए। वीर कुंवर सिंह जो कि बहुत ही डायनेमिक आदमी होते हैं, ये लीड करते हैं। ये सबसे पहले प्लान बनाते हैं कि हम लोग को आरा के किला पे कंट्रोल करना है। इनका तीन टीम बनाते हैं, अमर सिंह, हरकिशन सिंह और अली करीम के साथ। और हर वर्ग को बोलते हैं कि आप पार्टिसिपेट कीजिए, हर वर्ग पार्टिसिपेट भी करता है। कैप्टन डेनवर की हत्या कर देते हैं, आरा का स्वतंत्र सरकार बना देते हैं, आरा पर झंडा फहरा देते हैं। जब कैनिंग को बात पता चलती है तो विंसेंट आयर की एक बहुत बड़ी सेना लेकर कलकत्ता, कलकत्ता से इलाहाबाद जा रहा था, उसको डाइवर्ट कर दिया जाता है कि तुम आरा में रुक जाओ। आरा में आता है, आरा में आके कुंवर सिंह पे अटैक कर देता है। इतनी बड़ी सेना देखे कुंवर सिंह सोचते हैं कि ये सही समय नहीं है, तो वो वहाँ से निकल जाते हैं, कानपुर जाते हैं, तांत्या टोपे की मदद करते हैं, वहाँ अंग्रेज को कई जगह हराते हैं अपनी युद्ध नीति के कारण। तब इन्हें पता चलता है कि लखनऊ में हजरत महल कमज़ोर पड़ रही है, तो वहाँ से वो चले जाते हैं। हजरत महल इनको आजमगढ़ की जिम्मेदारी देती है। आजमगढ़ में उतरौलिया मैदान में ये कैप्टन मिलमैन के साथ युद्ध करते हैं, उनको हरा देते हैं और आजमगढ़ पर अपना कब्जा कर लेते हैं। तब तक इनको सूचना मिलती है कि जगदीशपुर में भी अब इनकी ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ से जगदीशपुर के लिए निकलते हैं। लेकिन विंसेंट आयर एक डगलस उनका सेनापति होता है, उसको बहुत बड़ी सेना देके इनके पीछे लगाया रहता है। डगलस इनको गंगा नदी के किनारे पकड़ लेता है। इन दोनों में युद्ध होती है, जीतते जग यही है, लेकिन इनके दाएं हाथ में गोली लग जाती है। दाएं हाथ में गोली लगने के बाद बाएं हाथ से अपना दाएं हाथ काट के गंगा नदी में समर्पित कर देते हैं। और उसके बाद जैसे आरा पहुंचते हैं तो यहाँ पे ली ग्रांड एक सेना लेके इनका इंतजार कर रहा होता है। जैसे आते हैं 22 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को युद्ध शुरू होता है। जहर फैलने के कारण शरीर में 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को ये प्राण त्याग देते हैं और उसके बाद इनके भाई अमर सिंह कुछ दिन तक लड़ते हैं और उनका कंट्रोल खत्म हो जाता है। ठीक है, चलिए देखिए डेट में कुछ अंतर हो सकता है, लेकिन मेरा वाला जो डेट है इसमें गलत हो सकता हूं मैं, अगली बार मैं डेट चेक कर लूंगा। एक दो डेट आप लोग बता रहे हैं उसको मैं चेक कर लूंगा। ठीक है, अब इसको अगर आपको मन है तो आप पढ़ सकते हैं स्पेक्ट्रम से या इसके पांडे से पढ़ सकते हैं और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। हम लोग अगली क्लास में असफलता का कारण और परिणाम दो चीज़ डिस्कशन करेंगे। बहुत लेट हो चुका है तो ज़्यादा क्लास खींचने से क्या होगा कि लोगों को बाउंस होगा, क्योंकि मैं तो पढ़ा सकता हूँ, मेरी कैपेसिटी है अभी भी। अब हम लोग संडे को मिलते हैं, उस दिन हम लोग इस चैप्टर को क्लोज करेंगे। ठीक है, ओके, गुड नाइट।